Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal and इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं effects of certificate of incorporation. ये बोलते हैं कि आप इतना कर रहे हैं certificate of incorporation, certificate of incorporation, certificate of commencement of business, ऐसा क्या बदल जाएगा? मतलब आपको ये मिल भी गया तो ऐसा आपके जीवन में क्या बदल जाएगा, क्या ये इफेक्ट, मतलब क्या इफेक्ट लाता है ये अपने साथ? तो आइए जानते हैं क्या इफेक्ट लाता है। ये बोलते हैं the certificate of incorporation is a conclusive evidence, is what a conclusive evidence that आपकी कंपनी इनकॉर्पोरेट हो चुकी है। मतलब कोई आपसे क्वेश्चन करे क्या आपका इनकॉर्पोरेशन कंप्लीट है, तो आप उन्हें ये दिखा के बोल सकते हैं देखिए एविडेंस है हमारे पास, हमारी कंपनी इनकॉर्पोरेटेड है। तो ये एक कंक्लूसिव एविडेंस है कि कोई कंपनी एग्जिस्टेंस में आ चुकी है, एक सेपरेट लीगल एंटिटी फॉर्म हो चुकी है। फिर ये बोलता है whatever may be the deficiency in the formalities, once the certificate is, is issued, it is a conclusive evidence that company came to existence on the day mentioned on the certificate of incorporation. इसको मैं समझाती हूँ आपको थोड़ा अच्छे से। ये बोलते हैं ऐसा मानिए क्या हुआ, हमें बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स लगाने पड़ते हैं, जैसे हमने बहुत सारे स्टेप्स देखे थे उसमें हमने पढ़ा M O A, A O A, बहुत सारे ऐसे डॉक्यूमेंट्स लगाने पड़ते हैं। आपने ये सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करे किसको, आरओसी को। अब आरओसी ने सेटिस्फाई होके आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन दे दिया और आपने मान लिया आपकी कंपनी को सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिल गया, तब आपकी कंपनी अपना काम कर सकती है as it will be considered as a what, a separate legal entity. ठीक है, इतनी स्टोरी समझ में आई। उसके बाद क्या हुआ, आरओसी वाले ना थोड़े दिन फ्री हो गए। उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला अब तो हम बहुत ही ज़्यादा फ्री हैं, खाली बैठना मज़ा नहीं आ रहा, कुछ और काम करते हैं। एक काम करते हैं पुराने सारे डॉक्यूमेंट्स ही खोल खोल के देखते हैं। अब उन्होंने उठाया ये एओए इस कंपनी का और नोटिस की एक चीज़ कि इसमें तो बहुत सारी चीज़ें गलत दी हुई हैं, बहुत सारी चीज़ें ठीक नहीं है इस पर्टिकुलर चीज़ में, तो बहुत गलत गलत चीज़ें दी हुई हैं। ऐसे सिनेरियो में ये बोलते हैं, ये पूछते हैं एक्चुअली कि क्या आरओसी इनसे सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन वापस ले सकता है। मतलब क्या हुआ कि आपने सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन दे दिया, बट अब आपने नोटिस किया कि इनके इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स में कुछ गलती थी, कुछ इनकैपेसिटी थी। तो ऐसे सिनेरियो में क्या एक बार दिया गया सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन वापस लिया जा सकता है, या फिर हम बोले कि किसी का सर्टिफिकेशन कैंसिल किया जा सकता है, रजिस्ट्रेशन कैंसिल किया जा सकता है? तो आंसर आता है A big no. Once a certificate of incorporation is issued, it is issued for lifetime. जब तक वो खुद वाइंडिंग अप के लिए आते नहीं हैं और लीगली अपने आप को बंद नहीं करवाते, तब तक के लिए वो सर्टिफिकेट चलने वाला है। इसलिए यहाँ पे हम बार बार बोल रहे हैं इट्स अ कंक्लूसिव एविडेंस कि कंपनी इनकॉर्पोरेट हो चुकी है। अब तुम कितनी मर्जी गलतियां लाके बता दोगे, वोंट मेक अ डिफरेंस। मतलब एक बार इनकॉर्पोरेट हो गई तो हो गई, उसके बाद आपका कुछ भी बोलना इज, uh, कोई काम की चीज़ नहीं है। ओके, सो बेसिकली यहाँ पे हम क्या पढ़ते हैं, whatever may be the deficiency in the formalities, formalities में कोई भी डेफिशिएंसी रही हो, एक बार अगर ये सर्टिफिकेट इश्यूड हो गया तो हो गया, बस उसके बाद कोई बातचीत नहीं होगी। लेकिन इसमें आती है एक और चीज, वो चीज भी हम समझ लेते हैं। मान लीजिए आरओसी ने ले लिया, आरओसी ने दे दिया आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। उसके बाद आरओसी को ये पता लगा कि इस कंपनी ने जो ये सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन लिया है वो लिया है फ्रॉड से, मतलब वो लिया है कुछ जाली चीज करके। ऐसे सिनेरियो में आरओसी बेशक सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन को रोक सकती है या फिर ख़त्म कर सकती है या फिर उनकी रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर सकती है। सो नॉर्मल डेफिशिएंसी है, चलेगा, लेकिन अगर आपने फ्रॉड किया होगा, दूसरों को मिसलीड करने की कोशिश की होगी, ऐसे सिनेरियो में सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन भी आपको बचा नहीं पाएगा। ऐसे में आपको अपना सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन वापस देना पड़ सकता है, एज वेल एज आपकी रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगी। फिर ये एक चीज़ बोलते हैं कि सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पे जो डेट लिखी होती है उसी डेट से हम मानते हैं कि कंपनी का जन्म हुआ। तो ये बोलते हैं, एक एग्जाम्पल ले लीजिए, certificate of incorporation was issued on twenty fourth August. मैंने एक कंपनी खुलवाई, मुझे सर्टिफिकेट मिला ट्वेंटी फोर्थ अगस्त को, ठीक है। Whereas on the certificate date was mentioned 22nd August. मुझे दो दिन बाद सर्टिफिकेट मिला है आज, मतलब मेरी मेल आईडी पे दो दिन बाद सर्टिफिकेट आया है, तो मुझे दो दिन बाद पता चला। लेकिन जब मैंने सर्टिफिकेट खोल के देखा उसमें बाईस तारीख लिखी हुई थी। तो ऐसे सिनेरियो में, ऐसे सिनेरियो में ये जो सर्टिफिकेट है वो हम क्या मानेंगे, उससे हम ये मानेंगे कि हमारी जो कंपनी है वो बाईस तारीख से ही एग्जिस्टेंस में आई है, उसके बाद वाली डेट डजेंट मैटर। जो डेट सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पे लिखी हुई है वही हमारी एग्जैक्ट वैलिड डेट मानी जाएगी। सो, हमारी वैलिड डेट क्या मानी जाएगी, जो सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पे लिखी हुई है, डजेंट मैटर हमें वो कब इशू किया जाता है आरओसी द्वारा।
फिर ये बोलते हैं after issue of registration certificate it was found the person has forged signature on the memorandum but then also the incorporation will be considered valid. ये बोलते हैं कि क्या हुआ, एमओए पे हमें लगा कि कंपनी में किसी बंदे ने ना सिग्नेचर फॉर्ज किए हुए थे, ऐसे सिनेरियो में भी हम सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन को वैलिड मानेंगे। ये बहुत पुराना लॉ है एक्चुअली, इस पे और भी बहुत सारे डिस्प्यूट्स अराइज हुए हैं, ये केस स्टडीज पे बेस्ड है, लेकिन इसके बारे में हम अलग से पढ़ेंगे क्योंकि ये अपने आप में बहुत बड़ा मुद्दा है। सो, अभी के लिए नेक्स्ट लास्ट स्टेप हम छोड़ देते हैं क्योंकि ये बहुत ही अलग बात कह रहा है और आज जो डिसीजन है वो कुछ अलग बात कहता है। बट फिलहाल के लिए क्या समझा हमने कि सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन से एक्चुअली बहुत सारी चीज़ें बदल जाती हैं, उसका अलग-अलग इफेक्ट होता है। मैं आपको दिखाने जा रही हूँ सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। मैंने आपको बताया था कि सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन इशू किया जाता है private as well as public companies को, और प्राइवेट कंपनी इसके बाद अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकती है। और ये कंक्लूसिव प्रूफ होता है कि भैया कंपनी इनकॉर्पोरेट हो चुकी है, रजिस्टर हो चुकी है, उसका नाम आरओसी के अकाउंट में चढ़ चुका है, आरओसी के रजिस्टर में चढ़ चुका है, ठीक है। अब यहाँ फाइनली मैं आपको प्रैक्टिकल वे में समझाऊंगी कि बेसिकली ये सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन होता क्या है, कैसा दिखता है, क्या-क्या इन्फॉर्मेशन इसमें मेंशन्ड होती है। तो आइए देखते हैं, पहले उससे पहले एक लाइन पढ़ लेते हैं। A certificate of incorporation is a legal document relating to formation of a company or a corporation. ये एक लीगल डॉक्यूमेंट है। हमने क्या बोला था, कंक्लूसिव एविडेंस है, एविडेंस है तो लीगल डॉक्यूमेंट भी तो है। तो ये बोलते हैं लीगल डॉक्यूमेंट है जो बताता है कि कंपनी क्या हो गई है, फॉर्म हो गई है, इनकॉर्पोरेट हो गई है। It is a license to form a corporation issued by government. ये एक ऐसा लाइसेंस है जो गवर्नमेंट द्वारा इशू किया जाता है to form a particular company, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए बिल्कुल कुछ ऐसा ही दिखता है हमारा सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। ऐसी डिजाइनिंग होती है बगल में, फिर हमारे देश का एम्बलम लगा होता है यहाँ पे, फिर यहाँ लिखा होता है सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, यहाँ ईयर मेंशन होता है किस ईयर में रजिस्ट्रेशन हुआ है, और यहाँ दिया होता है C I N, that is corporate identity number. Corporate identity number यहाँ पे मेंशन होता है। फिर यहाँ एक लाइन लिखी हुई है, आई हेयरबाय सर्टिफाई दैट, ये मैंने जो हाइड किया है that is the company's name. Actually एक प्राइवेट कंपनी थी जिसका नाम यहाँ पे लिखा हुआ था, बट ऑब्वियसली इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज नहीं की जा सकती, इसलिए नाम हाइड कर दिया। लेकिन आप ऐसा मानिए ये एबीसी कंपनी है, ठीक है, ये एबीसी कंपनी है और इसके बाद क्या लिखा हुआ है, प्राइवेट लिमिटेड। दैट मीन्स ये क्या है, ये एक प्राइवेट कंपनी है। मैंने आपको बताया था ना, प्राइवेट कंपनी होती है तो उसका नाम कैसे एंड होता है, पीवीटी एलटीडी करके होता है, मतलब प्राइवेट लिमिटेड करके होता है। और पब्लिक कंपनी का ऑन द अदर हैंड कैसे होता है, सिर्फ लिमिटेड कंपनी लिखा जाता है। वो हम कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस में आपको बताएंगे कि कैसा दिखता है। Is this day incorporated under the Companies Act 1956? मतलब ये कौन से कंपनीज एक्ट में रजिस्टर हुई थी, 1956 में। क्यों नए वाले में क्यों नहीं हुई? क्योंकि इसकी रजिस्ट्रेशन ईयर देखिए आप क्या लिखा हुआ है, 2006 टू 2007। दैट मीन्स ये कौन से ज़माने में रजिस्टर हुई थी, उस ज़माने में। और नया एक्ट कब आया है, 2013-14 में। तो as a result of it ये पुराने एक्ट में रजिस्टर हुई है। And that the company is limited, यहाँ पे आपकी लायबिलिटी बताई गई है कैसी है, लिमिटेड नेचर की है या अनलिमिटेड नेचर की है। तो they have clearly mentioned it कि लिमिटेड नेचर की है। फिर इन्होंने बोला है given under my hand at Delhi, मतलब प्लेस जहां पे आप रजिस्टर करा रहे हैं इसे ROC, this sixteenth day of September 2006, sixteenth day of September 2006, मतलब ये क्या है, ये है वो डेट जिस दिन हमने इस कंपनी को इनकॉर्पोरेट किया है। विच मीन्स व्हाट, ये इसका बर्थ डेट है। किसी भी कंपनी का बर्थ डेट कब होता है, जो उसके सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पे मेंशन्ड होता है। तो सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पे कौन सी डेट मेंशन्ड है, 16 सितंबर 2006। तो यहां से हम मानेंगे इस दिन कंपनी का जन्म हो गया था। फिर यहाँ पे लगाते हैं वो अपनी सील, कौन, आरओसी वाले, ठीक है। और यहाँ लिखा हुआ है उस इंसान का नाम जो आरओसी का क्या था, हेड था। और फिर लिखा हुआ है registrar of companies national capital territory and Delhi and of Delhi and Haryana. That means ये कौन से आरओसी द्वारा साइंड है, कौन से आरओसी द्वारा सील्ड है, ये है हरियाणा और N national capital territory NCT of Delhi area जो हमारा कवर होता है एनसीटी वाला, उसमें बेसिकली इसका पूरा क्या हुआ है, रजिस्ट्रेशन हुआ है। So this is the certificate, ऐसे वो पढ़ा जाता है। इसमें कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन मिलती है हमें, हम यहाँ से कंक्लूड कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। Let me just remove this first, मैं आपको लिख के बताती हूँ कौन-कौन सी चीज़ें हम यहाँ पे सीख पाए हैं हमारे सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन से। फर्स्ट है हमारा सिन हमें मिल जाता है, किस दिन कंपनी का बर्थ हुआ है वो डेट मिल जाती है, उसके बाद हमें कंपनी का पूरा पूरा नाम मिल जाता है। यही एमसीए के रिकॉर्ड्स पे चढ़ा होगा तो ये नाम याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। कहाँ इनकॉर्पोरेट हुई है, किस आरओसी द्वारा इनकॉर्पोरेट की गई है, वो पता चल जाता है। उसके अलावा हमें कंपनी की लाइबिलिटी भी पता चल जाती है, लिमिटेड नेचर की है या अनलिमिटेड नेचर की है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है, रजिस्ट्रेशन ईयर भी पता चल जाता है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको कैसे मिल गई? सिर्फ सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन देखने पे ही मिल गई। आई होप आपको समझ में आया होगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग भी लगा होगा। रीज़न बीइंग आपको हमेशा पढ़ाया जाता है कि सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन है, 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 लेकिन कैसा दिखता है, क्या है एग्जैक्टली, वो तो कभी किसी ने बताया नहीं होगा, इसलिए आपको दिखाने के लिए हमने ये पर्टिकुलर वीडियो बनाई है। आई होप आपको पसंद आई होगी। विद that अगर आपको देखनी है सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट कैसा दिखता है तो हमारी नेक्स्ट वीडियो देखिएगा प्लीज। सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट के बारे में सी मैंने अभी आपको एक सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पिछले वीडियो में बता बताया कि कैसा दिखता है। यहाँ हम आपको बताएंगे सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट कैसा दिखता है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ दैट सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट सिर्फ पब्लिक कंपनीज को मिलता है, प्राइवेट को नहीं मिलता है। With that there is this thing that जब 2013 एक्ट आया तो इनिशियली इन्होंने सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट के कॉन्सेप्ट को हटा दिया था, मतलब 1956 के एंड एंड में ही उन्होंने हटा दिया था कि आप सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट नहीं रखेंगे, दोनों ही कंपनीज प्राइवेट हो या पब्लिक हो सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन से काम स्टार्ट कर सकती है। लेकिन लेटर ऑन दे रियलाइज नहीं, सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो होना चाहिए। सो, उन्होंने उस प्रैक्टिस को वापस ले आए और उन्होंने बोला कि सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट अब लेना पड़ेगा किसी भी पब्लिक कंपनी को अगर वो काम करना चाहती है तो। सो, यहाँ क्या लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है certificate of commencement of business was a mandatory step under Companies Act 2013। मतलब ये अब क्या है, मैंडेटरी स्टेप है 2013 एक्ट में। फिर it says it was mandatory for the public companies with share capital. किसको लेना पड़ेगा? पब्लिक कंपनीज को। ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ private companies can't take this certificate, क्योंकि ये पर्टिकुलर यही वो होता है, प्रूफ होता है कि आपने शेयर्स इशू कर दिए हैं, लोगों ने शेयर सब्सक्राइब कर लिए हैं। और प्राइवेट में तो हम पब्लिकली ऐसे शेयर्स इशू करते ही नहीं है, पब्लिकली ऐसे प्रोस्पेक्टस भेजते ही नहीं है, इन्विटेशन भेजते ही नहीं है। तो as a result of it सिर्फ पब्लिक कंपनी को ये लेना होगा। The certificate is issued by the registrar to public companies. किसके द्वारा इशू किया जाता है? आरओसी द्वारा इशू किया जाता है।
अब हम फाइनली देखते हैं ये दिखता कैसे है। सी, मैंने आपको ऑलरेडी सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन दिखाया है, मैंने बताया था उसमें ऐसे डिज़ाइन बनते हैं एंड में, मतलब बॉर्डर्स पे, यहाँ पे भी सेम चीज़ है। फिर क्या लिखा जाता है, सर्टिफिकेट का नाम लिखा जाता है, कौन से एक्ट में किस प्रोविजन के अकॉर्डिंग ये सर्टिफिकेट बनाया जाता है वो भी मेंशन्ड होता है। मतलब कंपनीज एक्ट में कोई ना कोई प्रोविजन होगा ना जिसके बेसिस पे हम ये सर्टिफिकेट बनाते हैं, जिसमें ये सर्टिफिकेट की बातचीत हुई होगी, बस वही प्रोविजन का यहाँ पे नाम लिखा हुआ है। फिर लिखा हुआ है अगेन द सिन, C I N सिन, मतलब कॉर्पोरेट आइडेंटिटी नंबर, अगेन जैसे सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन में होता है। दोनों बहुत ही ज़्यादा सिमिलर हैं, बस थोड़ा सा कंटेंट डिफरेंट हो जाता है। यहाँ लिखा हुआ है I hereby certify that this company ABC limited, that means what, ये कौन सी कंपनी है, पब्लिक कंपनी है। मैंने अभी आपको प्राइवेट का एग्जांपल दिया था जहां पे लिखा हुआ था प्राइवेट लिमिटेड, यहाँ क्या लिखा हुआ है, सिर्फ वर्ड लिखा हुआ है limited, which was incorporated under the Companies Act 1956। ये कौन से एक्ट में इनकॉर्पोरेट हुई है, कंपनीज एक्ट 1956 में इनकॉर्पोरेट हुई है। On the 15th day of November 2006, on the 15th day of November 2006, and which has this day filed or duly verified declaration and prescribed form that the conditions of section this of the said act have been complied with and is entitled to commence business. इन्होंने क्या बोला है कि इसका इनकॉर्पोरेशन तो इस दिन हो गया है, उसके बाद मैं वेरीफाई करता हूं कि जितनी भी फॉर्मेलिटीज इनकी तरफ से होनी चाहिए थी वो हो गई हैं। मतलब जो जो डॉक्यूमेंट्स इनको मेरे को फाइल करने थे, कौन बोल रहा है, ये आरओसी बोल रहा है। आई सर्टिफाई मतलब कौन, आरओसी सर्टिफाई कर रहा है। ये बोलता है कि कंपनी की तरफ से जितनी फॉर्मेलिटीज होनी चाहिए थी वो मैंने कर दी, मतलब वो इन्होंने कर दी हैं, और मैं इस चीज़ को वेरीफाई करता हूँ कि एग्जैक्टली ये जो बोल रहे हैं कि इन्होंने की हैं वो सारी हो चुकी हैं, ठीक है। फिर ये बोलता है given under my hand at Delhi this twelfth day of December 2006 को मैं इनको क्या दे रहा हूँ, कमेंसमेंट दे रहा हूँ। तो इनका कमेंसमेंट का डेट कौन सा होगा, ट्वेल्थ दिसंबर 2006, और इनका इनकॉर्पोरेशन का डेट कौन सा होगा, फिफ्टींथ नवंबर 2006। अब बहुत बच्चों का ये क्वेश्चन होता है मैम ये डेट इससे पहले वाली डेट हो सकती है, तो थोड़ा सा लॉजिक लगा के सोचिए, जब हमें सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पहले लेना होता है, सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट हमें बाद में मिलता है, तो कैसे हम उस डेट को पहले बोल सकते हैं, वो डेट उससे पहले नहीं हो सकती है। फिर यहाँ पे अगेन सील लगी हुई है और यहाँ पे नाम लिख के उन्होंने बताया हुआ है कि हम इस यहाँ के एरिया के रजिस्ट्रार हैं, कौन से, एनसीटी दिल्ली और हरियाणा।
सो, यहाँ पे आई होप आपको समझ में आया होगा कि सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट कैसा दिखता है और कौन कौन सी इंफॉर्मेशन उसकी वजह से एग्जिस्टेंस में आती है जो आप देख सकते हैं। कभी भी किसी को भी किसी भी तरह का डाउट होता है, ये एक प्रूफ है आपके पास कि भैया देख लीजिए कंपनी को क्या ये सर्टिफिकेट मिला हुआ है और सारे इन्फॉर्मेशन यहीं पे मेंशन है। किसी को कोई भी तरह की वेरिफिकेशन चाहिए होती है तो वो यहाँ से ही देखता है। That's it for this video. I hope आपको ये पसंद आया होगा। विद इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं क्वालिफिकेशन शेयर्स के बारे में। सी ये टर्म हमने बहुत बार इस्तेमाल की है हमारे formation of a company वाले चैप्टर में। यहाँ हम एग्जैक्टली समझेंगे इसका मतलब क्या है। सी ये एक सिनेरियो है जहाँ पे ये एक इंसान है मिस्टर एक्स फोर्स, ये बोल रहा है I want to be a director, ठीक है, इन एक्स वाई जेड कंपनी। ये मिस्टर एक्स है खुद, इन्होंने बोला कि I want to be a director in X Y Z company. ये बहुत ही इंटेलिजेंट uh, इंसान था, इसने इससे रिप्लाई में पूछा do you have shares of that particular company. इसने क्या बोला कि मुझे उस कंपनी में डायरेक्टर बनना है। ये बात कर रहा है डायरेक्टरशिप की, और ये कौन सी बात कर रहा है, ये बात कर रहा है शेयर होल्डिंग की। ये बोल रहा है क्या तुम्हारे पास शेयर होल्डिंग है उस कंपनी की? तो ऐसे सिनेरियो में इसने बोला नहीं, शेयर होल्डिंग तो नहीं है, शेयर्स तो नहीं खरीद के रखे। तो इसने बोला sorry you can't be a director of that company. ये बेचारा बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज हो गया कि ये कैसा रिएक्शन हुआ, मैंने तुम्हें सिर्फ ये बताया कि शेयर होल्डिंग नहीं है, मैं मेंबर थोड़ी ना बनना चाहता हूँ, मैं तो डायरेक्टर बनना चाहता हूँ, तुम किस हक से बोल रहे हो कि सॉरी तुम डायरेक्टर नहीं बन सकते, ऐसा कौन सा लॉजिक लगा रहे हो तुम? तो ये लॉजिक लगा रहा था क्वालिफिकेशन शेयर्स का, जिसका मतलब होता है to ensure that the directors have some stake in the proposed company. The articles usually have a provision requiring them to buy a certain number of shares. They have to pay for those shares before the company obtains certificate of commencement of business. These are called what? The qualification shares. ये बोलते हैं ये इंश्योर करने के लिए कि डायरेक्टर्स का कंपनी में थोड़ा सा स्टेक होना चाहिए, ये इंश्योर करने के लिए हम डायरेक्टर्स के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी डालते हैं कि डायरेक्टर आपको कंपनी के शेयर्स परचेज करने पड़ेंगे। अगर आप शेयर्स परचेज करेंगे तभी हम आपको क्या करेंगे, डायरेक्टरशिप देंगे, और ये पैसे उसे कंपनी को देने पड़ते हैं इन शेयर्स के बदले में। और कब देने पड़ते हैं, कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस का सर्टिफिकेट आने से पहले। सो ऐसा मानिए कि आपको एक कंपनी में अगर डायरेक्टर बनना है तो उसके लिए पहले आपको बनना पड़ेगा शेयर होल्डर। क्यों? उसका एक रीजन था, मैं आपको बताती हूँ कि क्यों ऐसी सोच आई थी। उसका ये रीजन था कि देखिए ये एक इंसान है जो कि क्या है, ऑनर है कंपनी का। ये कौन है, ऑनर है कंपनी का, ठीक है, मतलब कौन है, काइंड ऑफ बोल सकते हैं शेयर होल्डर है।
और ये इंसान है जो कंपनी का क्या है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, मतलब कौन है, मैनेजर है। अब ऐसे सिनेरियो में हो सकता है ये सिर्फ अपने इंटरेस्ट के बारे में सोचे और थोड़ा सा क्या हो जाए, मीन हो जाए, क्योंकि इसको पता है कि प्रॉफिट होगा, डिविडेंड मिलेगा, वो शेयर होल्डर्स को मिलेगा, करवाओ ही मत प्रॉफिट। इसने मीननेस में अपना इंटरेस्ट देखा, शेयर होल्डर्स का इंटरेस्ट नहीं देखा। तो ऐसे में हम बोल सकते हैं कि एट टाइम जो मैनेजर्स होते हैं, क्योंकि उनका खुद का पैसा नहीं लगा होता, तो वो मीन हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। वो डायरेक्टर्स के, शेयर होल्डर्स के बारे में ना सोचे, वो अपने बारे में सोचे, हो सकता है ये चीज़ भी पॉसिबल। तो ये बोलते हैं कि ये जो ऑनर्स हैं बेसिकली, ये, ये इनके बेनिफिट के लिए, इनके इंटरेस्ट के लिए हमने ये पर्टिकुलर चीज़ लगाई कि डायरेक्टर्स को भी ऑनर्स बना दो पहले, मतलब डायरेक्टर्स को भी पहले क्या दे दो, शेयर होल्डिंग दे दो, उनको भी शेयर्स दे दो, ताकि उनके हाथ में शेयर्स रहे तो हमेशा सोचें डिविडेंड के बारे में कि यार अगर मैं श-, ऐसा कुछ काम करूं जिससे कंपनी का प्रॉफिट बढ़ जाए तो फिर मैं कंपनी को डिविडेंड दिलवा सकता हूं, और इन शॉर्ट अपने आप को भी डिविडेंड दिलवा सकता हूं, कंपनी को प्रॉफिट दिलवाऊंगा, अपने आप को डिविडेंड दिलवाऊंगा। तो इस माइंडसेट से हमने क्या किया था, ये क्वालिफिकेशन शेयर्स की कॉन्सेप्ट लाए थे। तो हमने किस माइंडसेट से क्वालिफिकेशन शेयर्स की कॉन्सेप्ट लाई कि डायरेक्टर्स भी रिस्पॉन्सिबल बने रहे और डायरेक्टर भी ये इंश्योर करे कि वो अपने च-, फायदे के चलते हुए शेयर होल्डर्स का फायदा मतलब नुकसान ना कर दें, ठीक है, और उसको भी लगे मेरा इंटरेस्ट भी स्टेक पे लगा हुआ है, as a result of which अपनी तरफ से वो जितना कर सकता है उतना करने की कोशिश करे। लेकिन एक और चीज़ जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, मैं आपको बता दूं, दो ये आपकी बुक में दिया हुआ है कॉन्सेप्ट क्वालिफिकेशन शेयर्स का एनसीईआरटी में, लेकिन आज की डेट में क्वालिफिकेशन शेयर्स की कॉन्सेप्ट हट चुकी है। So the important thing is this, 1956 में ये कॉन्सेप्ट ज़रूर थी, लेकिन आज की डेट की अगर हम बात करें तो क्वालिफिकेशन शेयर्स की कॉन्सेप्ट हट चुकी है, आज की डेट में वो चीज़ एप्लीकेबल नहीं है। सो, अगर आपके पास क्वेश्चन आए रिगार्डिंग द 2013 एक्ट तो उस सिनेरियो में क्वालिफिकेशन शेयर्स नहीं है। 1956 में बेशक हुआ करते थे, आज की डेट में नहीं है, बट क्योंकि आपकी बुक में लिखा हुआ है तो आपको अभी भी पढ़ना पड़ेगा। और मतलब तो हर चीज़ का पता होना चाहिए, चाहे वो अभी एप्लीकेबल है या नहीं है, क्योंकि अगर कहीं ये टर्म इस्तेमाल हो जाती है पुराने डॉक्यूमेंट्स में तो आप कंफ्यूज नहीं होने चाहिए ना, तो इसलिए आपको कॉन्सेप्ट तो सारी पता होनी चाहिए। With that, uh, that's it for this video. Uh, अगर डिन के बारे में, डिन सिन सब सब चीज़ों के बारे में हम पढ़ेंगे आहिस्ता आहिस्ता। पहले हम डिन के बारे में पढ़ लेते हैं।
सुनने में थोड़ा सा you know like funny sound करता है, लेकिन एक्चुअली इसका पूरा मतलब है डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर। मतलब जैसे being a citizen of this nation आपको मिलता है आधार, आधार नंबर, वो क्या है, आपकी पहचान है। तो ऐसे ही ये बोलते हैं कि कंपनी में जब हम डायरेक्टर बनाते हैं किसी को तो उसकी भी तो एक अलग से पहचान होनी चाहिए। कब तक हम उसे उसके नाम से जानेंगे, उसके लिए भी अपन को एक आइडेंटिटी नंबर फिक्स कर देना चाहिए। तो इस सोच के साथ हमने ये कॉन्सेप्ट लाई थी which is director identification number की कॉन्सेप्ट। क्या है, आइए देखते हैं। Every individual intending to be appointed as director of a company, intending मतलब जिसकी सोच है डायरेक्टर बनने की, जो कोशिश कर रहा है डायरेक्टर बनने की, उसे लेना पड़ेगा। Shall make an application for allotment of director identification number to the central government along with fees. एक ऐसा इंसान था, उसने बोला यार मुझे इस कंपनी में डायरेक्टर बनना है, तो अब उसको क्वालिफिकेशन शेयर्स तो लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन उसको डिन लेने की जरूर जरूरत है। बिना डिन के वो डायरेक्टर नहीं बन सकता है। और डिन वो लेता किससे है, सेंट्रल गवर्नमेंट से। अब सेंट्रल गवर्नमेंट में वो किसके पास जाएगा, ऑब्वियसली आरओसी के पास जाएगा। हर चीज़ आरओ की, आरओसी से ही तो होती है। तो आरओसी से जाके वो क्या लेगा, डिन लेगा, ठीक है। और उसके लिए वो क्या करेगा, एप्लीकेशन फाइल करेगा। एप्लीकेशन के साथ वो देगा थोड़ी सी फीस, ठीक है। तो ऐसे पूरी साइकिल चलेगी कि डिन लेने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के आरओसी को एप्लीकेशन फाइल की जाएगी अलॉन्ग विद फीस, और अगर वो सारे डॉक्यूमेंट्स जो डिन के साथ एप्लीकेशन के साथ लगते हैं, अगर वो सारे डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर हैं तो central government shall allot a director identification number, central government उसे डिन दे देगा। सो, आपने जितनी भी फॉर्मेलिटीज थी कंप्लीट कर दी हैं, तो ऐसे सिनेरियो में वो भी सामने वाला इंसान दैट इज सेंट्रल गवर्नमेंट और the ROC will be satisfied और वो आपको इश्यू कर देंगे व्हाट योर डिन, जो कि एक्सक्लूसिव रहेगा आपके लिए। एक डिन सिर्फ एक ही इंसान को इशू किया जा सकता है। सो दैट मीन्स व्हाट, जैसे आधार कार्ड है, आधार नंबर है, वो आपका और आपके किसी रिश्तेदार का सेम हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। वो आपका अलग होगा, उसका अलग होगा, लोगों का अलग होगा। ऐसे ही ये बोलते हैं कि आपका जो ये आ, हमारा डिन रहता है वो भी एक्सक्लूसिव रहता है, ये भी कॉमन नहीं रहता है। दो इंसान सेम डिन कैरी नहीं कर सकते, होल्ड नहीं कर सकते। एट द सेम टाइम क्या आधार आपको बार बार मिलता रहता है कि मैं सत्रह की हो गई तो मुझे अलग आधार मिलेगा, मैं अठारह की हो गई तो मुझे अलग आधार मिलेगा? नहीं ना, हमेशा आपका आधार एक ही रहेगा। उसी तरह से एक डायरेक्टर को सिर्फ एक ही डिन मिलेगा, चाहे वो दस या पंद्रह कंपनीज में क्यों ना काम कर रहा हो एज अ डायरेक्टर।
मतलब अगर मानिए मुझे 10 कंपनीज में डायरेक्टर बनना है तो ऐसा नहीं है मुझे हर कंपनी के लिए अलग अलग डिन लेना पड़ेगा, मैं सिर्फ एक ही डिन लूंगी जो हर एक कंपनी में मेरा इस्तेमाल हो जाएगा। जिस तरह से आधार होता है, आपको अगर अकाउंट खुलवाना है, बैंक अकाउंट खुलवाना है, या फिर आपको कॉलेज में एडमिशन कराना है, या फिर आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई सर्विस अवेल करनी है, तो आपको हर जगह लिए, के लिए अलग-अलग आधार नहीं बनाना पड़ता, आप एक ही आधार से सारी जगह काम चला लेते हैं। उसी तरह से यहाँ पे भी आप एक ही डिन से हर जगह काम चला लेंगे, हर जगह का डायरेक्टर बन सकते हैं। उसके बाद ये इमेज देखिए, ये पढ़ रहे हैं डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर के बारे में। What they are saying it's a 8 digit unique number. ये 8 डिजिट का नंबर है जो कि यूनिक है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, कोई दो इंसान की सेम डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर नहीं हो सकती है। लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आता है ये पर्टिकुलर चीज़, लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आता है, मतलब once issued it is issued for life time. मतलब ऐसा नहीं है कि 10 साल बाद दोबारा से इशू करवाना पड़ेगा, रिन्यू कराना पड़ेगा, ऐसी कोई फॉर्मेलिटी नहीं है। एक बार ले लिया, ले लिया, वो नंबर आपका हो गया। Prerequisite to be an Indian director, अगर आपको इंडियन कंपनी में डायरेक्टर बनाना, बनना है तो इट्स अ प्री रिक्विसाइट, इसके बिना आप डायरेक्टर नहीं बन पाएंगे। सो, ये था हमारा what director identification number. I hope आपको मज़ा आया होगा इस वीडियो में, क्योंकि बहुत ही यू नो लाइक, uh, uh, मतलब ट्रेंड में चल रही कॉन्सेप्ट है कि आजकल तो हर किसी को इसके बारे में पता होना चाहिए, whether you are linked to a company और not linked to a company, because बहुत बार ऐसा होता है जनरल कॉन्वर्सेशन में people are using these terms nowadays, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए पता तो होना ही चाहिए। एंड आई होप आपको समझ भी आया होगा। अगले वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं सिन के बारे में। सिन मतलब क्या? कॉर्पोरेट आइडेंटिटी नंबर। लाइक अभी हमने पढ़ा डिन के बारे में, डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर के बारे में, जिसमें हमने ये देखा कि हर एक डायरेक्टर को एक एक्सक्लूसिव नंबर दिया जाता है सो दैट उसकी आइडेंटिटी दूसरों के कंपैरिजन में अलग रहे। उसी तरह से हर एक कंपनी को एक अलग आइडेंटिफिकेशन नंबर दिया जाता है ताकि कंपनी की आइडेंटिटी दूसरी कंपनी की आइडेंटिटी से अलग रहे, और इसी आइडेंटिफिकेशन नंबर को हम बोलते हैं SIN, that is corporate identity number. ये बोलता है with effect from November 1 2000 the registrar of companies allot a SIN to a company. 2000 साल नवंबर 1 तारीख से ये पर्टिकुलर फॉर्मेलिटी आई थी कि हर एक कंपनी को सिन अलॉट किया जाएगा। अब सिन होता कैसे है, दिखता कैसे है, उसका इंटरप्रिटेशन कैसे किया जाता है और सिन की वजह से आपको कौन-कौन सी चीज़ें समझ में आती हैं कंपनी के बारे में, उसके बारे में बात करते हैं। ये जो आप बॉक्स में देख रहे हैं, this is a SIN of a company, ठीक है।
अब मैं बताऊंगी कैसे आप सिन से कंपनी के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं। मतलब कंपनी के बारे में कुछ नहीं दिया हुआ आपको, सिर्फ सिन नंबर दे दे तो उससे भी हम बहुत सारी जानकारी कंपनी की पा सकते हैं। कैसे, आइए देखिए। यहाँ लिखा हुआ है फर्स्ट हमारा, पहले मैं आपको एक और बात बता देती हूँ कि ये अल्फा न्यूमेरिक रहता है, जिसका मतलब क्या हुआ कि इसमें अल्फाबेट्स भी आते हैं एज वेल एज इसमें नंबर्स भी आते हैं। Here is the proof, alphabet numbers, alphabet alphabet numbers, alphabet alphabet numbers, तो it's a combination of all. अब हम इंडिविजुअली बात करेंगे, जैसे यहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट कलर्स देख रहे हैं। फर्स्ट कलर है ब्लू जिसमें लिखा हुआ है एल। हमारा फर्स्ट अल्फाबेट सिन का होता है या तो एल या फिर होता है यू। अब ये क्यों, ये कैसे पता एल या यू ही होगा? ये इसलिए पता है क्योंकि ये बताता है आपकी कंपनी का listing status. If it's L that means company listed है। कहाँ लिस्टेड है? स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है। और अगर मान लीजिए यहाँ पे लिखा होता यू तो दैट मीन्स व्हाट, आपकी कंपनी होती अनलिस्टेड। तो अगर एल लिखा हुआ है तो कंपनी लिस्टेड है, यू लिखा हुआ है तो कंपनी क्या है, अनलिस्टेड है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपके पांच नंबर्स लिखे हुए हैं, ये होते हैं आपके इंडस्ट्री का कोड। हर एक इंडस्ट्री के अलग कोड्स हैं जो कि एक पेपर पे ऑलरेडी प्रिस्क्राइब्ड हैं कि अगर आपकी कंपनी, अगर आपकी फैक्ट्री इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री से बिलोंग करेगी तो आपको ये नंबर दिया जाएगा। तो हर एक इंडस्ट्री के अलग कोड्स हैं जो उनके काम पे बेस्ड होते हैं कि ये क्या काम करने वाले हैं। तो ये नेक्स्ट जो हमारे फाइव होते हैं वो इंडस्ट्री कोड रहते हैं। देन दो अल्फाबेट्स लिखे रहते हैं, यहाँ लिखा हुआ है एम एच और ये क्या रहता है, ये आपका स्टेट कोड रहता है। अगर ये एमपी होता, मतलब एमपी की बात कर रहे होते तो एमपी लिखते, हरियाणा का होता तो एचआर लिखते। तो ऐसे हर स्टेट का कोड यहाँ पे लिखा रहता है, विच इज अ प्रूफ कि ये उस पर्टिकुलर स्टेट में रजिस्टर्ड है। अब यहाँ से हमें क्या जानकारी मिली कि ये कंपनी जिसका सिन यहाँ पे लिखा हुआ है ये महाराष्ट्र से बिलोंग करती है। उसके बाद लिखा हुआ है 1995, दिस इज अगेन चार डिजिट्स हैं, लेकिन कुछ ईयर्स जैसा लग रहा है तो बिल्कुल ईयर ही है। ये नंबर आपको बताते हैं आपका ईयर ऑफ इनकॉर्पोरेशन। किसी भी कंपनी का ईयर ऑफ इनकॉर्पोरेशन उसके सिन से ही पता चल जाता है। फिर ये बोलते हैं पीएलसी थ्री व्हाट हमारे अल्फाबेट्स, ये बताते हैं ऑनरशिप इंफॉर्मेशन, मतलब ये ऑनर से रिलेटेड जो इंफॉर्मेशन होती है उसको प्रेस्क्राइब करते हैं, एज वेल एज ये टाइप ऑफ कंपनी के बारे में भी एक इंडिकेशन देते हैं।
लास्ट हमारे जो ये छह डिजिट्स हैं ये रहता है registration number of the company. Company का एग्जैक्ट क्या रजिस्ट्रेशन नंबर है वो यहाँ पे दिखता है आपको। सो, हमें क्या-क्या इंफॉर्मेशन मिली। Okay, one more thing, this registration number is exclusive. ये दो कंपनीज का सेम नहीं हो सकता। ऐसा हो सकता है बाकी सारी इंफॉर्मेशन एक कंपनी की सेम हो, लेकिन रजिस्ट्रेशन नंबर कभी भी दो कंपनीज का सेम नहीं होगा। सो, हमें कंपनी के सिन से क्या-क्या इंफॉर्मेशन मिली। फर्स्ट उसका लिस्टिंग स्टेटस, वो लिस्टेड है या अनलिस्टेड है, ये हम सिन देख के बता सकते हैं। उसके बाद किस इंडस्ट्री से बिलोंग करती है वो भी हम बता सकते हैं, किस स्टेट की है वो भी हम बता सकते हैं, किस ईयर में इनकॉर्पोरेट हुई थी वो भी हम बता सकते हैं। एट द सेम टाइम उसका रजिस्ट्रेशन स्टेटस भी वहीं पे लिखा होता है। सो, सिन से आपको छोटे से इतने से नंबर से, that is 21 alpha numeric, 21 digits का बोला जाता है इसे, अल्फा न्यूमेरिक नंबर्स के कॉम्बिनेशन से आप कंपनी के बारे में इतनी सारी इंफॉर्मेशन बता सकते हैं। तो कभी भी अगर आपको कहीं सिन लिखा दिखे तो आप इजीली बता पाएंगे इसका ईयर ऑफ इनकॉर्पोरेशन क्या है, लिस्टेड है क्या अनलिस्टेड है, ये कौन से स्टेट की है, ये सारी चीज़ें आप इजीली बता पाएंगे। के बारे में सी, जब हम formation of a company पढ़ रहे थे तो उस टाइम पे हमने ये वर्ड बहुत बार सुना, सेबी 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 से अप्रूवल लेना पड़ता है, सेबी के पास जाना पड़ता है, ये करना पड़ता है, वो करना पड़ता है, बट हमने वहाँ पे अच्छे से डिस्कस नहीं किया था कि सेबी होता क्या है। तो इस वीडियो में हम अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं कि एग्जैक्टली सेबी होता क्या है और क्या-क्या काम करता है। पर उससे पहले हम इसकी अब्रिविएशन की फुल फॉर्म पढ़ेंगे। SEBI stands for Securities and Exchange Board of India. SEBI means what? Securities and Exchange Board of India. यहाँ से थोड़ा आइडिया तो मिल ही गया होगा कि ये सिक्योरिटीज से रिलेटेड है, बिल्कुल सिक्योरिटीज से रिलेटेड है। अब अब्रिविएशन की फुल फॉर्म जानना जरूरी है इसलिए क्योंकि ये एमसीक्यू में क्वेश्चन आ सकता है आपके पास कि बताइए सेबी की फुल फॉर्म क्या होती है। तो वहां पे एक नंबर का क्वेश्चन आप फुल तर, मतलब पूरा एक नंबर पा सकते हैं अगर आपको ये नाम याद हो जाए तो। So Securities and Exchange Board of India stands for SEBI. Okay, so now it is करता क्या है, ये बोलते हैं the Securities and Exchange Board of India is the regulator for the securities market. अब यहाँ एक टर्म इस्तेमाल हुई है सिक्योरिटीज मार्केट, इसका क्या मतलब हुआ? देखिए नॉर्मल मार्केट होता है, वहां हम जाते हैं, क्या होता है वहां पे एक सामान बेचने वाला इंसान होता है और एक सामान खरीदने वाला इंसान होता है, buyer and seller. The person who is selling no will known as seller, और जो पर्सन खरीद रहा होता है वो बायर कहलाया जाता है।
सो, ऐसे बायर और सेलर से मिलके हमारा मार्केट बनता है। सिक्योरिटीज मार्केट भी कुछ नहीं है, ये उस तरह का मार्केट है जहां पे बायर सिक्योरिटीज के हैं और सेलर भी सिक्योरिटीज के हैं। तो जहां पे सिक्योरिटीज का लेन देन होता है, बाइंग और सेलिंग होता है, उस मार्केट को हम बोलते हैं सिक्योरिटीज मार्केट। अब बहुत ही जेन्युइन क्वेश्चन आपका आया होगा, मैम सिक्योरिटीज क्या होती हैं? तो सिक्योरिटीज मतलब शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड्स एक्सेट्रा। ये सारी चीजें किस में आती हैं? ये सारी चीजें आती हैं सिक्योरिटीज में। इक्विटी शेयर्स हो या प्रेफरेंस शेयर्स हो, फिर हमारे गोल्ड बॉन्ड्स हो या फिर नॉर्मल बॉन्ड्स हो या हमारे डिबेंचर्स हो, ये सारी हमारी सिक्योरिटीज हैं और जहां पे इनका लेन देन होता है उसे हम बोलते हैं सिक्योरिटीज मार्केट। अब सेबी यहाँ पे क्या काम करता है? सेबी ऐसे सिक्योरिटीज मार्केट को रेगुलेट करने का काम करता है। वो कैसे चलेंगी, उनके लिए रूल्स बनाना, वो रूल्स फॉलो कर रही हैं या नहीं कर रही हैं, वो मॉनिटरिंग करना, सुपरविजन करना, कंप्लायंसेस करना अलग अलग तरह के, ये सारे मतलब सारी कंपनीज कंप्लायंसेस अपने कर रही है या नहीं कर रही है, ये इंश्योर करना, ये सारा सेबी का काम होता है। तो SEBI regulates the securities market in India owned by government of India. फिर ये बोलते हैं, लेट्स डिलीट दिस, फिर ये बोलते हैं it was established in the year 1988। कौन से ईयर में बन गया था? 1988 में बन गया था। And given statutory powers on January 1992। मतलब इसका जन्म तो पहले हो गया था लेकिन इसको स्टैट्यूटरी पावर्स बाद में मिली थी। अब आपको ये समझना है कि इसका मतलब क्या होगा, तो आपको पहले ये समझना पड़ेगा कि स्टैट्यूटरी पावर्स क्या होती हैं। सो, मैं आपको एक स्टोरी सुनाती हूँ, स्टोरी नहीं मतलब बेसिकली एक बेसिक्स बताती हूँ। एक होता है हमारे यहाँ पे एक्ट। आई होप आपने ये वर्ड सुना होगा। एक्ट का मतलब होता है वो लॉ जो किसके द्वारा पास किया जाता है, पार्लियामेंट द्वारा पास किया जाता है। ऐसा लॉ जो पार्लियामेंट पास करती है उसे हम बोलते हैं एक्ट, ठीक है। और एक्ट को ही दूसरी लैंग्वेज में बोला जाता है स्टैट्यूट। वो लॉ जो पार्लियामेंट द्वारा पास किया जाता है उसको हम बोलते हैं एक्ट, और एक्ट को ही दूसरी लैंग्वेज में हम बोलते हैं स्टैट्यूट। तो स्टैट्यूट का मतलब हम बोल सकते हैं ऐसा एक्ट जो कि पार्लियामेंट ने पास किया हो, बिल्कुल ठीक है। अब किसी भी स्टैट्यूट की वजह से अगर कोई बॉडी एग्जिस्टेंस में आती है तो अगर किसी स्टैट्यूट की वजह से कोई भी बॉडी, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर एग्जिस्टेंस में आती है तो ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को हम बोलते हैं स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन और बॉडी। क्या बोलते हैं हम ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को? स्टैट्यूटरी बॉडी। तो एक्ट मतलब स्टैट्यूट, और एक्ट कौन सा जो पार्लियामेंट में पास हुआ है, ऐसे स्टैट्यूट की वजह से कोई बॉडी अगर एग्जिस्टेंस में आती है तो ऐसी बॉडी को हम बोलते हैं स्टैट्यूटरी बॉडी। ठीक है, यहाँ तक स्टोरी समझ में आई। अब इसी स्टैट्यूट में स्टैट्यूटरी बॉडी की क्या लिखी होगी? पावर्स लिखी होंगी। इसी स्टैट्यूट में ऐसी स्टैट्यूटरी बॉडी की क्या लिखी होंगी? पावर्स लिखी होंगी। ठीक है, अब इसी एक्ट में हमने पावर्स भी मेंशन कर दी, तो ये पावर्स क्या कहलाई जाएंगी? ये पावर्स कहलाई जाएंगी स्टैट्यूटरी पावर्स। सो छोटा सा लिंक बिठाना है, कुछ नहीं है। स्टैट्यूट के अंदर अगर कोई बॉडी का नाम दिया हुआ है तो वो स्टैट्यूटरी बॉडी बन जाएगी, और स्टैट्यूट के अंदर अगर कुछ पावर्स दी हुई हैं तो वो स्टैट्यूटरी पावर्स बन जाती हैं। सो इन शॉर्ट बोला जाए तो जो भी एक्ट्स पार्लियामेंट द्वारा पास होंगे, अगर उसकी वजह से कोई बॉडी एग्जिस्टेंस में आ रही है तो उसको हम बोलेंगे स्टैट्यूटरी बॉडी, और अगर उसकी वजह से मतलब कुछ पावर्स, अ, किसी बॉडी की इंक्रीज हो रही है या फिर कुछ पावर्स डिफाइंड हो रही हैं किसी बॉडी की, तो उन सारी पावर्स को हम बोलेंगे स्टैट्यूटरी पावर्स। अब सेबी के साथ क्या हुआ? सेबी एज एन ऑर्गेनाइजेशन 1988 में ही आ गई थी, लेकिन अभी तक इससे रिलेटेड कोई एक्ट नहीं आया था पार्लियामेंट में। ऐसा मानिए एक एग्जीक्यूटिव बॉडी बन गई थी, लेकिन एज सच कोई एक्ट नहीं आया था पार्लियामेंट में। फिर क्या हुआ, उनको लगा कि अगर सेबी को इफेक्टिव बनाना है, मतलब अगर सेबी को पावर्स देनी है, उसको एक बहुत अच्छा फुल फ्लेजेड बॉडी बनाना है जो एक्चुअली कुछ पावर्स होल्ड करता हो अपने पास में, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसके लिए हम कुछ स्टेट्यूटरी पावर्स डिफाइन करें, इसके लिए कुछ ऐसी पावर्स लाएं जो पार्लियामेंट खुद बनाए इनके लिए। तो ऐसे सिनेरियो में हमने क्या किया, हमने एक एक्ट लाया, सेबी एक्ट 1992। क्या एक्ट लाया? सेबी एक्ट 1992। उसकी वजह से हमने उसमें हमने मेंशन किया सेबी का नाम, तो हम अब क्या मान रहे हैं कि एक्ट की वजह से एक बॉडी आई, कौन सी? सेबी। तो अब ऐसे में सेबी क्या कहलाई जाएगी? सेबी कहलाई जाएगी statutory body having statutory powers, क्योंकि इसके लिए बन गया है एक व्हाट? स्टैट्यूट। सो जब ये 1988 में आई थी, it was not a statutory body, क्योंकि इसके लिए कोई भी एक्ट नहीं था एज सच। लेकिन 1992 में हमने इसके लिए दूसरा एक्ट ला दिया, कौन सा? सेबी एक्ट 1992, जिसकी वजह से हमने इसको क्या बोलना स्टार्ट कर दिया? स्टैट्यूटरी बॉडी बोलना स्टार्ट कर दिया, और इसकी पावर्स को हमने क्या बोला? Statutory powers. सो SEBI is nothing, just a regulator of stock exchanges, just a regulator of uh, security markets. और ये क्या काम करती है? रेगुलेशन का काम करती है, इंश्योर करती है सारी पावर्स का कंप्लायंस हुआ है कि नहीं हुआ है, सारी फॉर्मेलिटीज पूरी हुई हैं कि नहीं हुई हैं। Earlier it was an a statutory body, लेकिन 1992 में इसको स्टैट्यूटरी का टैग मिल गया था। अब हम डिस्कस करते हैं कि यहाँ से कौन-कौन से एमसीक्यू आ सकते हैं। सो फर्स्ट आपका एमसीक्यू आ सकता है यहाँ से कि सेबी का फुल फॉर्म बताइए। फिर आपसे आ सकता है ये पूछना कि सेबी एग्जैक्टली होता क्या है, तो इट्स अ रेगुलेटर। दूसरा, थर्ड ये आपसे पूछ सकता है कि सेबी को जो एक्ट एग्जिस्टेंस में लाई थी या जिसने उसकी पावर्स को डिफाइन किया था उस एक्ट का नाम बताइए। तो ये हो सकता है आपका तीसरा क्वेश्चन, तीसरा एमसीक्यू। सो ओवरऑल इतने से ही वीडियो में आपने तीन एमसीक्यू देख लिए एंड आई होप अगर अब ये एमसीक्यू आपसे पेपर में पूछे जाएंगे तो आपसे ज़रूर बनेंगे विद ऑफ सेबी के बारे में। See in my previous video हम लोगों ने बात किया कि सेबी होता क्या है, फिर हमने बात की कि it's a statutory body, it's it has statutory powers, क्योंकि सेबी एक्ट 1992 आया था उसकी वजह से हमने इसको स्टैट्यूटरी बॉडी बोलना शुरू कर दिया। अब हम फाइनली यहाँ पे देखेंगे कि उसके फंक्शंस क्या हैं, मतलब ऐसे कौन-कौन से फंक्शंस वो परफॉर्म करता है। फर्स्ट हमने क्या किया है कि उसके फंक्शंस को ग्रुप मतलब कैटेगराइज कर दिया है, ग्रुप्स में बांट दिया है। First is protective function, second is regulatory function, somewhat हम इसके बारे में बात कर चुके हैं थोड़ी बहुत, लेकिन और बात करेंगे। और थर्ड है हमारा development function. So protective, regulatory and development. See ये और ये फंक्शन थोड़े से इलेबोरेटिव वे में है, तो इनके लिए ऊपर हम इंडिविजुअल वीडियोस बनाएंगे। लेकिन डेवलपमेंट वाले की बात करें तो ये इतना ज़्यादा इंटेंस नहीं है, कुछ नहीं चाहता। फर्स्ट ऑफ ऑल हमने क्या बात की थी कि सेबी किसके लिए एग्जिस्टेंस में आया था? सिक्योरिटीज मार्केट को रेगुलेट करने के लिए एग्जिस्टेंस में आया था। तो सिक्योरिटीज मार्केट को रेगुलेट करने के लिए ये एग्जिस्टेंस में आया था। तो ये बोलते हैं कि अगर आपको सिक्योरिटीज मार्केट का फर्दर डेवलपमेंट करवाना है, इफ यू वांट कि हमारे यहाँ के जो सिक्योरिटीज मार्केट है, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे जो भी सिक्योरिटीज मार्केट है, अगर उनकी ब-, बराबरी कर पाए, वो भी उतने अच्छे वे में, उतने इफेक्टिव वे में परफॉर्म कर पाए, तो कौन-कौन से ऐसे स्टेप्स हमें आज की डेट में अपने हैंड पे लेने होंगे सो that हम अपने यहाँ के सिक्योरिटीज मार्केट को उस लेवल पे पहुँचा पाएँ, उसके बारे में पूरी बात होगी यहाँ पे।
सो डेवलपमेंट फंक्शन में सेबी यही इंश्योर करता है बस कि कैसे सिक्योरिटीज मार्केट को ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा बनाया जाए, ठीक है। सो ये है डेवलपमेंट फंक्शंस। रेगुलेटरी फंक्शंस समवॉट हमने डिस्कस किए हैं, लाइक आया क्यों था, रेगुलेट करने के लिए आया था सिक्योरिटीज मार्केट को। अब क्या क्या करता है, सिक्योरिटीज मार्केट को बोलता है ये कंप्लायंसेस ला के बताइए, ये फाइनेंशियल वो प्रूफ कीजिए, ऐसा लाइए वैसा लाइए, ये डॉक्यूमेंट सबमिट कीजिए, ये क्यों किया वो क्यों नहीं किया, ऐसा क्यों किया वैसा क्यों किया, इसको लिस्ट क्यों कर दिया इसको क्यों नहीं किया। ये सारी चीज़ें डील करना किसका काम होता है, हमारे सेबी का काम होता है, सेबी का ही फंक्शन होता है। और इसी वे में आता है हमारा प्रोटेक्टिव फंक्शन। रेगुलेटरी तो समझ में आता है कहीं ना कहीं मॉनिटरिंग सुपरविजन से रिलेटेड है, बट प्रोटेक्टिव ऑलमोस्ट अलग चीज़ है। अब प्रोटेक्टिव में वो क्या बोलता है, प्रोटेक्टिव में इट सेज प्रोटेक्शन करना है इनको, पर किसका प्रोटेक्शन करना है, ऐसा कौन इंसान है जिसके प्रोटेक्शन के लिए हमने एक बॉडी बना दी, तो वो इंसान है हमारे लिए इन्वेस्टर। आई होप आपको पहले ही क्लिक हो गया होगा ये वर्ड। किसके प्रोटेक्शन के लिए सेबी एग्जिस्टेंस में आया, इन्वेस्टर की प्रोटेक्शन के लिए। अब क्यों, बहुत बार ऐसा होता है एक इन्वेस्टर बहुत ही आस लेके कहाँ जाता है, स्टॉक एक्सचेंज जाता है, सिक्योरिटीज मार्केट जाता है, और वहां पे हो जाती है उसके साथ कोई धोखाधड़ी। अब ऐसे सिनेरियो में कोई तो ऐसा होना चाहिए ना जो ऊपर से नजर रख रहा हो कि सिक्योरिटीज एक्सचेंज में इन्वेस्टर्स के साथ कुछ ऐसा ना हो। तो इस चीज के लिए आया हमारे क्या, सेबी। तो सेबी के फंक्शंस तीन पार्ट में डिवाइडेड हैं। एक ये करता है लोगों की प्रोटेक्शन, कौन से लोगों की प्रोटेक्शन, हमारे इन्वेस्टर्स की प्रोटेक्शन, ताकि उनके साथ कोई धोखाधड़ी ना हो जाए कल के चलते हुए। मतलब क्यों, क्योंकि वो स्टॉक एक्सचेंज में डील कर रहे हैं। अब मार्केट्स में एक इन्वेस्टर बहुत ही प्रोन होता है ना कि कोई भी उसके साथ दिक्कत हो सकती है, तो वो चाहता था कि ऐसा ना हो, तो ये हो गया। फिर रेगुलेटरी फंक्शन मतलब क्या, मतलब यहाँ पे वो रेगुलेशन में उसको इश्यूज हैं, मतलब किसी को रे-, मतलब, अ, रेगुलेशन करना है उसे किसी चीज़ का, किसका, सिक्योरिटीज मार्केट का। और इधर डेवलपमेंट फंक्शंस में क्या कि वो सिक्योरिटीज मार्केट को डेवलप करना चाहता है, मतलब ये चाहता है कि सिक्योरिटीज मार्केट ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी बने ताकि हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को मैच कर पाएँ और उनके बराबर पहुँच पाएँ कहीं ना कहीं। अब as I have already told you people that ये और ये काफ़ी ज़्यादा इंटेंस है, मतलब इनके अंदर भी बहुत सारी कॉन्सेप्ट्स हैं, तो इसके लिए हम इंडिविजुअल वीडियोस बनाएंगे। सो इसके फर्दर जो वीडियोस बनने वाले हैं वो यही बनने वाली हैं। लेकिन डेवलपमेंट फंक्शन में एज सच कुछ ज़्यादा इंटेंस नहीं है, कुछ ऐसी टर्म्स नहीं है जो हमें पता होनी चाहिए। सो इसको हम यहीं पे ही जितना समझ रहे हैं उतना समझेंगे।
सो, मेरी नेक्स्ट वीडियोस में आपको ये दोनों चीज़ें मिलेंगी। So stay tuned for that and if you want notes of this chapter तो magnet brains डॉट कॉम पे जाके आप नोट्स ले सकते हैं। दैट्स द ऑफिशियल वेबसाइट जिसका link you will get in description box. इसके अलावा if you have any doubt तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। उसके अलावा I want to tell you people this that fourth से ट्वेल्थ तक के सारे क्लासेस के सारे सब्जेक्ट्स के सारे वीडियोस आपको इस चैनल पे मिल जाएंगे। तो अगर आपके घर में कोई ऐसा इंसान है जिसको कोई रिक्वायरमेंट है किसी पर्टिकुलर चैप्टर में या कुछ समझ में नहीं आ रहा तो वो वीडियोस रेफर कर सकते हैं। फंक्शंस ऑफ सेबी के बारे में see in my previous video हम लोगों ने बात किया कि सेबी के फंक्शंस क्या-क्या होते हैं। तो उसमें हमने तीन कैटेगराइजेशन देखी थी, protective functions, regulatory functions and development functions. यहाँ हम इंडिविजुअली बात करेंगे प्रोटेक्टिव फंक्शंस के बारे में कि सेबी बीइंग अ प्रोटेक्टर क्या क्या काम करता है और किस किस चीज़ पे नज़र रखता है। सो फर्स्ट हम ये पढ़ते हैं, as the name suggest these functions are performed by SEBI to protect the interest of investors and other financial participants. यहाँ ये बोलते हैं कि सेबी का क्या रोल रहता है। सेबी हर एक वो इंसान जो कि पोटेंशियल इन्वेस्टर होता है या जो एक्चुअली इन्वेस्टर है या जो कि फाइनेंशियल पार्टिसिपेंट है, सबको ही, सबको ही क्या करने का काम करता है, प्रोटेक्ट करने का काम करता है, सबको प्रोटेक्ट करने का काम करता है। सो सेबी यहाँ पे इंश्योर करता है कि कोई भी इन्वेस्टर जो कि सिक्योरिटीज़ में डील कर रहा है या सिक्योरिटीज़ में कोई भी ट्रांजैक्शन कर रहा है उसके साथ किसी भी तरह की धोखाधड़ी ना हो। उसके बाद ये बोलते हैं इट इंक्लूड्स, मतलब ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं। ऑब्वियसली एग्जाम्पल से अगर हम समझेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। तो आपने ये तो बोल दिया प्रोटेक्टिव फंक्शन करता है, प्रोटेक्शन करने की कोशिश करता है, लेकिन कैसे, ऐसी क्या-क्या चीज़ें करता है जिससे प्रोटेक्टिव फंक्शन होते हैं। First is checking price rigging. अब इसका मतलब क्या हुआ, प्राइस रिगिंग का मतलब क्या होता है, बहुत भारी भरकम वर्ड है लेकिन मीनिंग इतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है। प्राइस रिगिंग होता है, मान लीजिए मैं सेलर हूँ, मेरे साथ और दो चार सेलर्स हैं, हमारी जान पहचान है और हम सेम आइटम्स प्रोडक्ट डिलीवर करते हैं मार्केट में। अब क्या हुआ कि हम पांचों ने मिलके प्लानिंग की कि काम करते हैं, हम ना प्राइस फिक्स कर देते हैं इस रेट पे, मतलब हमें ज़्यादा प्रॉफिट कमाना था। पहले हम वही चीज़ दस रुपए की भेज, बेच रहे थे और मान लीजिए मैं दस रुपए की बेचती, दूसरा वाला प्राइस इंक्रीज कर देता तो ज़्यादातर कस्टमर्स मेरे पास आ जाते। ऐसे सिनेरियो में अगर मुझे भी अपना प्रॉफिट रेज करना है, उसे भी अपना प्रॉफिट रेज करना है, तो हम क्या करेंगे, हम आपस में हाथ मिलाएंगे, हम बोलेंगे एक काम करते हैं, तुम मैं मैं सब सब मिलके क्या कर लेते हैं, एक प्राइस फिक्स कर लेते हैं। दस रुपए की चीज़ पचास रुपए में बेचते हैं।
अब जब सब लोग ही पचास रुपए में बेच रहे होंगे तो क्या कस्टमर के पास कोई ऑप्शन बचेगा कहीं और जाने का? क्योंकि ऑब्वियसली अगर मैं दस की बेच रही होती, दूसरा बीस की बेच रहा होता, तो वहाँ से मेरे पास आ सकते थे, राइट। लेकिन हर एक इंसान अगर पचास की बेच रहा है और उस मार्केट में सिर्फ पाँच दुकानें हैं जो सेम प्रोडक्ट बेच रही हैं, ऐसे सिनेरियो में आपके पास ऑप्शन ही नहीं बनता, आपको किसी ना किसी से फोर्सफुली खरीदना ही पड़ेगा। तो ये क्या है? ये है प्राइस रिगिंग, मतलब मिलके एक प्राइस फिक्स कर लेना, प्राइस फिक्सिंग भी बोलते हैं इसे, मिलके प्राइस फिक्स कर लेना, जिसके चलते हुए हमें मतलब कस्टमर्स को क्या होती है, दिक्कत होती है। सो, ये बोलते हैं सेबी का एक फंक्शन होता है ये चेक करना कि कोई भी प्राइस फिक्सिंग तो नहीं कर रहा है, क्योंकि this is illegal and this is not in favour of the investors. फिर ये बोलते हैं प्रिवेंट इनसाइडर ट्रेडिंग। अब ये अनदर भारी भरकम वर्ड है, इनसाइडर ट्रेडिंग क्या होता है? सी एक एग्जाम्पल देती हूँ। ये था एक डायरेक्टर एक कंपनी का, ठीक है, ये था डायरेक्टर एक कंपनी का। अब इस कंपनी की आ रही थी क्वार्टरली रिपोर्ट, मतलब ये कंपनी अपनी क्वार्टरली रिपोर्ट तैयार कर रहा था। क्वार्टरली रिपोर्ट आज रात को तैयार हो गई है, लेकिन लोगों के सामने ये डिस्क्लोज होगी कल, ठीक है। आज रात को रेडी हो चुकी है, लेकिन लोगों के सामने कब जाएगी? कल जाएगी। और ये director obviously being an insider, इसको इन्फॉर्मेशन मिल गई कि यार क्वार्टरली रिपोर्ट में ना तो हमारे तो कंपनी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कर रही है। इसको क्या पता चला कि हमारी कंपनी क्या कर रही है, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर रही है। इसने क्या किया, इसने अपने साले को फ़ोन लगाया, ब्रदर इन लॉ को फ़ोन लगाया, इसने अपनी सिस्टर इन लॉ को फ़ोन लगाया, इसने अपनी सासू माँ को फ़ोन लगाया, सबको बोला एक काम करो, इस कंपनी के ना शेयर्स खरीद लो, इस कंपनी के रातों रात शेयर्स खरीद लो कैसे मर्जी करके, ठीक है। कल दोपहर तक क्वार्टरली रिपोर्ट आएगी, नौ बजे हमारा स्टॉक मार्केट खुल जाता है, सुबह नौ बजे ही क्या करो, उस कंपनी की शेयर्स खरीद लो, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा शेयर्स खरीद लो। अब इसने शेयर्स क्यों वो करवाए, क्यों बाय करवाए इन लोगों से? क्योंकि इसको पहले ही पता चल गया था कि क्वार्टरली रिपोर्ट में बहुत भारी भरकम प्रॉफिट आ रहा है, और जब भी किसी भी कंपनी का प्रॉफिट आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग उस पर्टिकुलर कंपनी के शेयर्स खरीदना चाहते हैं। तो कल इसके शेयर्स बहुत भारी अमाउंट में बिकेंगे, मतलब बहुत भारी अमाउंट में बिकेंगे, दस रुपए का है तो पचास रुपए का हो सकता है। ऐसे में अगर इसने रिपोर्ट आने से पहले ही इन लोगों को दस दस रुपए में शेयर खरीदवा दिए तो शेयर रिपोर्ट आने के बाद वो शेयर को सौ रुपए में बेच सकते हैं, पचास रुपए में बेच सकते हैं। हो गया सीधा सीधा इनको तो बहुत सारा प्रॉफिट।
बिल्कुल हो गया। क्या हो रहा है, थोड़ा मेसी डायग्राम है बट समझने की कोशिश कीजिए। एक डायरेक्टर था, कंपनी के अंदर का इंसान है, इसके पास तो सारी कंपनी की रिपोर्टिंग होगी। क्वार्टरली रिपोर्ट प्रिपेयर हुई जो कि कल नॉर्मल पब्लिक के सामने डिस्क्लोज होने वाली है, लेकिन रात में ही इसने तो देख ली क्योंकि ये तो इनसाइडर है। अब ये खुद तो शेयर्स खरीद नहीं सकता था ये देख के, तो इसने क्या किया, अपने रिश्तेदारों को फोन लगा दिया कि यार क्वार्टरली रिपोर्ट में ना बहुत प्रॉफिट आ रहा है, कल इस कंपनी के ना शेयर्स ऐसे ऊपर जाने वाले हैं, तो एक काम करो तुम पहले ही क्वार्टरली रिपोर्ट आने से पहले ही शेयर्स खरीद लो, सो that जब कंपनी की ये रिपोर्ट आए क्वार्टरली तो कंपनी के शेयर्स जब बढ़े तो उस टाइम पे आप बेच देना, तो आपको बैठे बैठाए बहुत सारा प्रॉफिट हो जाएगा। ये इस तरह की इलीगल प्रैक्टिस को हम बोलते हैं इनसाइडर ट्रेडिंग। अब इनसाइडर ट्रेडिंग क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये डायरेक्टर कौन था? इनसाइडर था, और इसके पास थी एक ऐसी इंफॉर्मेशन जो प्राइस को हिला सकती है। प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन थी इसके पास, जो इसने अपने रिलेटिव्स के साथ डिस्कस कर ली और उनको ज़बरदस्ती शेयर्स दिलवा दिए। अब उनको शेयर्स दिलवाए, उनका तो क्या हो गया, बैठे बैठाए बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो गया। बट क्या ये लीगल प्रॉफिट है? क्या ये वैलिड प्रॉफिट है? क्या ये सही मीन से अटेन किया गया है? नहीं, ये धोखाधड़ी से अटेन किया गया है। तो ऐसी प्रैक्टिस को बोला जाता है इनसाइडर ट्रेडिंग। सो ये भी नजर रखना कि कोई इंसान इनसाइडर ट्रेडिंग तो नहीं कर रहा, किसका काम होता है? सेबी का काम होता है। फिर it says promote fair practices. ये अपनी तरफ से कोशिश करती है कि हर एक इंसान, हर एक कंपनी, हर एक स्टॉक एक्सचेंज में जो भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं, हर इंसान क्या करे, अपनी तरफ से फेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस रखे, गलत काम नहीं करे। फिर बोलते हैं create awareness among the investors. इसका ये भी काम होता है कि इन्वेस्टर्स को अवेयर करते रहे टाइम टू टाइम कि ये नई टेक्नोलॉजी आई है, इससे आपका ऐसे नुकसान हो सकता है, ये ऐसा हो सकता है, वैसा हो सकता है। तो ऐसे लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान बांटे सो that लोग अवेयर बने, लोग लिटरेट बने, लोग एजुकेटेड बने, उनके पास विजडम आए। तो ये सारी चीज़ें भी करने का इसी का ही काम होता है। Prohibit fraudulent and unfair trade practices. ये बोलता है ऐसी प्रैक्टिसेस को कम करना जो फ्रॉडुलेंट होती हैं, मतलब जो किसी को फ्रॉड, मतलब आ, किसी के साथ फॉर्जरी करने के लिए की जाती हैं, ऐसी प्रैक्टिसेस को भी कम करना किसका काम होता है? सेबी का काम होता है। So being a protective body, being a body जो प्रोटेक्टिव फंक्शंस के साथ आते हैं, ये सारे काम परफॉर्म करती है और अल्टीमेटली इसका गोल यही होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो इस पर्टिकुलर मार्केट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनके साथ धोखाधड़ी नहीं हो और वो फेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस से ही काम करे और उनके साथ फेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस ही हों।
That's it for this video. In our in कौन से functions? Regulatory functions. Like my in my previous video हम लोगों ने बात की प्रोटेक्टिव फंक्शंस के बारे में सेबी, और उससे पहले हमने बात की थी कि सेबी के तीन तरह के फंक्शंस होते हैं, regulatory, protective and development. Development हमने उसी टाइम डिस्कस कर लिया था और उसके पिछले वीडियो में, मतलब इससे पिछले वीडियो में हमने प्रोटेक्टिव भी डिस्कस कर लिया है। यहाँ हम फाइनली डिस्कस करने वाले हैं रेगुलेटरी फंक्शंस के बारे में। Okay, so it says these functions are basically performed to keep a check on the functioning of the business in the financial market. Financial market, security market, stock exchange, यहाँ पे हर काम सही से चल रहा है, हर फंक्शन ढंग से परफॉर्म हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये इंश्योर करना <clears throat> किसका काम होता है? ये इंश्योर करना काम होता है सेबी का। So securities market, financial market, security exchange में हर काम, हर फंक्शन ढंग से हो रहा है, ये इंश्योर करना काम होता है सेबी का। फिर it says <clears throat> designing these functions include, मतलब इसमें भी कुछ फंक्शंस इंक्लूडेड है, जैसे हमने प्रोटेक्टिव में पढ़ा था प्राइस रिगिंग को रोकना, इनसाइडर ट्रेडिंग को रोकना, तो ऐसे ही रेगुलेटरी फंक्शंस में भी बहुत सारे फंक्शंस आते हैं, like designing guidelines and code of conduct for the proper functioning of financial intermediaries and corporate. ये बोलते हैं कि ये गाइडलाइंस बनाती हैं। आपने बहुत बार सुना होगा अकॉर्डिंग टू सेबी गाइडलाइंस। वो क्या है? मतलब सेबी ने कुछ गाइडलाइंस बनाई थी for the functioning of the financial market, जिसको आपको फॉलो करना पड़ता है। या फिर कोड ऑफ कंडक्ट, मतलब कोई चीज़ कैसे होनी चाहिए, क्या सही तरीका है उसे करने का, ये भी इंश्योर करता है कौन? सेबी करता है। कैसे? कोड ऑफ कंडक्ट बना के। For the proper functioning of financial intermediaries. अब फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज कैसे रहते हैं? ये है आपका फाइनेंशियल मार्केट और ये है आपका इन्वेस्टर। इन दोनों को लिंक करने के लिए एक इंसान होता है जिसको हम बोलते हैं ब्रोकर, ठीक है, या फिर डीपी, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट, या फिर हमारा इंटरमीडिएटरी। तो ये सारे क्या हैं? ये बिचौलिए हैं जो एक इन्वेस्टर को कनेक्ट करते हैं फाइनेंशियल मार्केट से। तो उनके पास कितनी पावर्स होती हैं, वो अपने ढंग से पावर्स का इस्तेमाल करें, ये सारा इंश्योर करना काम होता है सेबी का, जिसके लिए वो गाइडलाइंस भी इश्यू करती है। मतलब इंटरमीडिएटरीज कैसे एक्ट करेंगे, क्या-क्या काम कर सकते हैं, क्या-क्या नहीं कर सकते, क्या-क्या नहीं करना चाहिए, ये सारा इंश्योर किया जाता है गाइडलाइंस के थ्रू। और वो गाइडलाइंस बेसिकली कौन देता है? सेबी देता है।
ऐसी सारी गाइडलाइंस सेबी देता है। फिर it says regulation of take over of companies. Take over का मतलब होता है एक कंपनी जब दूसरी को टेक ओवर कर लेती है, मतलब एक कंपनी दूसरी कंपनी को ले लेती है अपने अंदर, तो उसे बोलते हैं हम टेक ओवर। और उस चीज़ की रेगुलेशन करना, क्योंकि बहुत क्या होता है मर्जर, एक्विजिशन, टेक ओवर, इन सब में ना बहुत सारी चीज़ें लगती हैं, बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ लगती हैं। एट द सेम टाइम इन सब के अंदर ना बहुत सारे फ्रॉड्स भी हो सकते हैं। सो सेबी हमेशा इंश्योर करता है कि टेक ओवर के टाइम पे कोई भी फ्रॉडुलेंट अफेयर ना हो, तो उसके लिए अलग से प्रोविजंस भी बनाएगा, उसके लिए अलग से गाइडलाइंस भी बनाएगा, at the same time ensure भी करेगा प्रॉपर मॉनिटरिंग के साथ, प्रॉपर सुपरविजन के साथ। फिर ये बोलता है conducting inquiries and audit of exchanges. Conducting what? Inquiries and audit of exchanges. मतलब ये इंक्वायरीज कंडक्ट करता है, at the same time audit करवाता है। इंक्वायरीज कंडक्ट करना मतलब कैसे, मान लीजिए आपको पता लगा स्टॉक एक्सचेंज में कुछ उल्टा सीधा चल रहा है, तो उस टाइम पे एक कमेटी बनाता है कुछ लोगों की, उनको ये बोलता है कि जाके यहाँ पे पूरे इस केस की इंक्वायरी करके आइए और मुझे बताइए कि क्या एग्जैक्टली वही है जो हमें सुनने को मिल रहा है। सो, ये काम कौन करता है? सेबी करेगा। उसके अलावा स्टॉक एक्सचेंजेस की ऑडिटिंग भी यही करवाता है। ऑडिटिंग का मतलब है वेरिफिकेशन, कि सामने वाला जो इंसान कर, काम कर रहा है वो सही से कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो वो ऑडिटिंग भी इसी का ही अरेना होता है। Then it says registration of brokers, sub brokers, merchant bankers etcetera. अब क्या होता है, ये जो ब्रोकर्स होते हैं जो बीच में इंटरमीडिएटरी का काम करते हैं, सेम वे सब ब्रोकर्स या मर्चेंट बैंकर्स होते हैं, इन सब का ना कहीं रिकॉर्ड रखा जाता है, इन सब का ना कहीं रजिस्ट्रेशन होता है, तो वो रिकॉर्ड और वो रजिस्ट्रेशन होता है सेबी के पास। इनको एक लाइसेंस लेना पड़ता है सेबी से और उसके बाद ही अपना काम शुरू कर सकते हैं। दैट्स वेरी इंटेंस वाली चीज़, वो हम ट्वेल्थ में और ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे जब हम फाइनेंशियल मार्केट के बारे में पढ़ रहे होंगे। बट फिलहाल के लिए आप ऐसा समझिए कि ये, ये रीऑर्गेनाइज मतलब, अ, रजिस्ट्रेशन और ये, अ, अपने रिकॉर्ड्स मेंटेन करवाना कहाँ पे होता है, सेबी के पास होता है। तो सेबी को इनको परमिशन देनी होती है, उसके बाद ही अपना बिजनेस स्टार्ट कर पाते हैं। लिवाइंग ऑफ फीस, किसी भी तरह की फीस इंट्रोड्यूस करनी है, किसी भी तरह की ड्यूटी इंट्रोड्यूस करनी है, किसी भी तरह का ऐसा चार्ज इंट्रोड्यूस करना है, तो वो भी सेबी ही करता है when it comes to financial markets. फिर है परफॉर्मिंग एंड एक्सरसाइजिंग पावर्स। कोई भी पावर ऐसी जो लगे हाँ इस, इस पर्टिकुलर चीज़ को इंश्योर करने के लिए, इस पर्टिकुलर चीज़ को रेगुलेट करने के लिए ये वाली पावर का एक्सरसाइज करना बनता है, तो वो भी कौन करेगा, सेबी ही करेगा। Register and regulate credit rating agency.
अब ये क्या होता है? क्रेडिट रेटिंग एजेंसी। एक्चुअली हर इंसान की कितनी क्रेडिट वर्दनेस है कि अगर इसको लोन मिले तो ये लोन रिपे कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, ये डिफ़ॉल्ट तो नहीं करता है अपनी पेमेंट्स में, एक बार लोन लेने के बाद डिफ़ॉल्ट्स तो नहीं करता, ढंग से पे, टाइमली पेमेंट करता है कि नहीं करता है। ये इन सब की एक रेटिंग होती है, मतलब इन सब की एक रेटिंग दी जाती है और वो दी जाती है डिफरेंट डिफरेंट रेटिंग एजेंसीज द्वारा। अब इन रेटिंग एजेंसीज का भी रजिस्ट्रेशन होता है और वो रजिस्ट्रेशन होता है अगेन वेयर, सेबी के पास। ये रेटिंग एजेंसी के बारे में भी हम पढ़ेंगे लेकिन ट्वेल्थ क्लास में, क्योंकि ये वो तब का मैटर है। अभी फ़िलहाल इतना समझ लीजिए, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी कुछ नहीं करती है, हर एक इंसान की क्रेडिट वर्दनेस को देख के उसको एक रेटिंग देती है कि अगर कल इसको लोन दिया जाएगा तो क्या ये उसे रीपे कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, मतलब इतना इंश्योर करना इसका काम होता है। और ये अपनी रेटिंग के अकॉर्डिंग बताता है कि पर्टिकुलरली चीज़ हुई है कि नहीं हुई है। ठीक है, तो ये थे कुछ फंक्शंस किसके, सेबी के। और कौन से फंक्शन है ये, रेगुलेटरी नेचर के हैं। प्रोटेक्टिव नेचर हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, रेगुलेटरी हमने कर लिया है, डेवलपमेंट हमने फर्स्ट स्लाइड में ही देख लिया था। एंड आई होप अब आपको पता चल गया होगा कि एग्जैक्टली सेबी के क्या क्या काम होते हैं। अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे इसके ऑब्जेक्टिव्स के बारे में। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ सेबी मतलब बेसिकली हमने पिछले वीडियो में पढ़ा कि सेबी क्या-क्या फंक्शंस करता है, इंडिविजुअली हमने हर फंक्शन को डिटेल में देखा भी। यहाँ हम बात करेंगे उसके ऑब्जेक्टिव्स के बारे में कि सेबी को फॉर्म करने के पीछे हमारी वो कौन सी इंटेंशंस थी, इसका क्या वो मिशन था जिसके लिए ये एग्जिस्टेंस में आया था। इसको हमने बाइफर्केट किया है तीन पार्ट्स में। First is protection of investor, जो वो अपना फंक्शन भी करता है। Second is prevention of malpractices, मतलब गलत हरकतों को रोकना। Third is fair and proper functioning. ये तीन फंक्शन ऑब्जेक्टिव्स हैं किसके, सेबी के। फर्स्ट ही क्या बोलता है, protection of investors. The primary objective of SEBI is to protect the interest of people in the stock market and provide a healthy environment for them. First ही बोलता है कि कोई भी इंसान, कोई भी इन्वेस्टर नया है, उसको नहीं पता है सिक्योरिटीज़ एक्सचेंज के बारे में, वो आ रहा है यहाँ पे ट्रांजैक्शन कर रहा है, इंटरेस्ट ले रहा है, तो ऐसे में सेबी इस ऑब्जेक्टिव के साथ बनाया गया था, इस ऑब्जेक्टिव के साथ चलता है, परफॉर्म करता है कि ये जितने भी मतलब इन्वेस्टर्स आ रहे हैं उनके साथ कभी भी धोखाधड़ी ना हो, उनके सबके इंटरेस्ट स्टेक पे ना जाएं, उन सबके इंटरेस्ट क्या रहें, सही सलामत रहें, ये इंश्योर करना सेबी का काम ही नहीं होता बल्कि उसका खुद का ऑब्जेक्टिव भी है। मतलब वो चाहता ही यही था, उसे फॉर्म करने के पीछे हमारा मेन मकसद ही यही था। तो फर्स्ट क्या बोलता है, सेबी प्रोटेक्ट करता है किसको, the interest of people in the stock market, ताकि वो एक हेल्दी एनवायरनमेंट को, अ, वो कर पाए, मतलब ताकि वो एक हेल्दी एनवायरनमेंट बना पाए। हेल्दी एनवायरनमेंट कब बनेगा? जब हर किसी के लिए अपॉर्चुनिटीज सेम होंगी, जब हर कोई फ्रीली मूव कर पाएगा, जब हर कोई फ्रीली ट्रेड कर पाएगा, कभी भी उनके ऊपर ये फॉर्जरी वाली चीज़ नहीं आएगी कि हाँ हमारे साथ फॉर्जरी हो सकती है, तभी हम कंफर्टेबली डील करेंगे। तो ये इंश्योर करना ही इसका ऑब्जेक्ट था। सेकेंड ये बोलते हैं prevention of malpractices. See day to day life में भी हम न्यूज़पेपर पढ़े तो इतने सारे एग्जाम्पल हमारे सामने आते हैं कि उन्होंने उस पर्टिकुलर चीज़ में स्कैम कर लिया, उन्होंने ये डिबेंचर्स इशू किए और स्कैम कर लिया, बाप बेटे ने मिलके बुद्धू बनाया लोगों को, बाप बेटे ने मिलके पैसा लूट लिया लोगों को, उस मिनिस्टर ने इतना पैसा लूट लिया इस स्कीम के चलते हुए। तो ये सारे क्या हैं? ये मैल प्रैक्टिसेस हैं जो होती हैं फाइनेंशियल मार्केट में। सेबी जब आया था तो उसका एक ऑब्जेक्ट ये भी था कि उसको इतनी जितनी भी मैल प्रैक्टिसेस होती हैं पूरे एनवायरनमेंट में, फाइनेंशियल मार्केट के एनवायरनमेंट में, उसको कम करना या फिर ख़त्म करना। This was the reason why SEBI was formed. ये बोलते हैं ये एक काइंड ऑफ सोल रीजन था जिसकी वजह से सेबी एग्जिस्टेंस में आया था। बाकी तो थे ही थे, सब्सिडरी थे, लेकिन जो मेन हमारा ऑब्जेक्टिव था सेबी को एग्जिस्टेंस में लाने का वो ये था ताकि हम उससे जितनी भी मैल प्रैक्टिसेस होती हैं वो ख़त्म करवा पाएँ। फिर ये बोलते हैं among the main objectives preventing malpractices is one of them. बाकी सारे ऑब्जेक्टिव्स तो काइंड ऑफ हम बोल सकते हैं सेकेंडरी थे, जो हमारा मेन मकसद था वो यही था कि जितने भी ये स्कैम्स हैं, जितने भी ये मैल प्रैक्टिसेस हैं, जितने भी ये फ्रॉड्स हो रहे हैं, उन सबको ख़त्म करना और एक अच्छा हेल्दी एनवायरनमेंट बनाना for not only investors but also for intermediaries and also for the corporate world. Third ये बोलता है फेयर एंड प्रॉपर फंक्शनिंग। ये बोलता है SEBI is responsible for the orderly functioning of the capital markets and keep and keep a close check over the activities of the financial intermediaries such as brokers, sub brokers etcetera. ये बोलता है कि ऐसा नहीं है सेबी से पहले चीज़ें हो नहीं रही थी, चीज़ें हो रही थी लेकिन सिस्टमैटिक वे में नहीं हो रही थी, एक प्रॉपर ऑर्डर में नहीं हो रही थी। And that was a reason कि बहुत हौच पौच रहता था। और जब चीज़ें बहुत कियोस में होती हैं ना, तब वहाँ पे फ्रॉड करना बहुत ज़्यादा सिंपल होता है। मान लीजिए कोई चीज़ बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, वहाँ पे किसी के लिए फ्रॉड करना कितना सिंपल होगा। तो ये जब आया, इसने अपने साथ एक ऑब्जेक्टिव ये लाया कि मैं हर चीज़ को ना एक ऑर्डर वे में करूँगा, मतलब एक पर्टिकुलर फॉर्म में करूँगा, अच्छे से कैटेगराइजेशन करवा के करूँगा, अच्छे से फंक्शनिंग करवाऊँगा, हायरार्की ड्रॉ करूँगा और जितने भी फंक्शन है उनको सिस्टमैटिक वे में ड्रॉ करूँगा। अब सिस्टमैटिक हो जाती हैं चीज़ें तो ट्रांसपेरेंसी बढ़ जाती है। जब ट्रांसपेरेंसी बढ़ती है तो उसके चलते हुए जो ये फ्रॉड प्रैक्टिसेस होती हैं ये भी कम हो जाते हैं, क्योंकि हर इंसान को खतरा होता है कि हम फंस सकते हैं।
तो सेबी का एक ऑब्जेक्टिव ये भी था कि जब वो एग्जिस्टेंस में आ रहा है वो हर एक काम हर एक कॉरपोरेट द्वारा बहुत ही सिस्टमैटिक वे में करवाए। At the same time securities market के भी जितने फंक्शनरीज हैं उन सबको एक सिस्टमैटिक वे में काम करने के लिए बोले, सो दैट कल कोई भी, अ, इंसान आसानी से, अ, किसी के साथ धोखाधड़ी ना कर पाए। सो, ये थे कुछ ऑब्जेक्टिव्स किसके, सेबी के। आई होप आपको क्लियर हुए होंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, लेकिन ये हमारे मेन, मेन तीन ऑब्जेक्टिव्स हैं, बाकी सारी चीज़ें हमारे फंक्शंस में कवर हो जाती हैं। एंड आई होप सी, अभी जब मैं आपको सेबी पढ़ा रही थी तो मैंने बहुत बार ये securities market, stock market, financial market, capital market ऐसे टर्म्स का इस्तेमाल किया था। तो एग्जैक्टली हमें पता भी तो होना चाहिए कि स्टॉक एक्सचेंज है क्या, मतलब क्यों हम बार-बार उसके बारे में बात कर रहे हैं, ऐसा क्या होता है वहाँ पे, हमें पता होना चाहिए। तो उसी के रिगार्डिंग ये पूरा वीडियो है। देखिए पहले इस डायग्राम को समझते हैं। ये एक इंसान है जिसको अभी दुनिया के बारे में नहीं पता है, ही इज़ न्यू, ठीक है, इन सारी चीज़ों में ये अभी नया नया आया है, इसको बहुत अलग-अलग चीज़ों के बारे में नहीं पता था। तो इसने पूछना शुरू किया। इसने सुना कहीं से शेयर्स के बारे में, इसने बोला बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ लग रही है, एक काम करता हूँ मैं भी इसमें इन्वेस्ट करता हूँ। तो इसका बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था कि यार मेरे को टूथपेस्ट चाहिए होता है तो मैं मार्केट जाता हूँ, मुझे बिस्किट चाहिए होता है तो मैं मार्केट जाता हूँ, मुझे वाटर चाहिए होता है, वाटर बॉटल चाहिए होते है तो भी मैं मार्केट जाता हूँ। अब मैं शेयर्स के लिए कहाँ जाऊँ, क्या नॉर्मल मार्केट में मुझे ये चीज़ मिल जाएगी? तो इसने बहुत ही जेन्युइन क्वेश्चन किया सामने वाले इंसान से कि यार मुझे शेयर्स खरीदने हैं, वेयर शुड आई गो। सामने वाला इंसान थोड़ा सा इंटेलिजेंट था, उसको पता था इन सब चीज़ों के बारे में, उसने उसको रिप्लाई किया जस्ट स्टॉक एक्सचेंज जाओ। अब ये थोड़ा सा, अब as I told you people, इसको नहीं पता था इतना ज़्यादा, तो इसने क्वेश्चन किया कि स्टॉक एक्सचेंज होता क्या है। तो ये समझदार इंसान इसको स्टॉक एक्सचेंज के बारे में बता रहा है, ये कुछ लाइनें बोल के। अब इनमें क्या लिखा हुआ है वो पढ़ते हैं। The stock exchange is a virtual market where buyers and sellers trade in existing securities. Stock exchange एक ऐसा मार्केट है जहां पे बायर्स एंड सेलर्स आते हैं। अब पहले क्या होता था, ये जो मार्केट हुआ करता था ये फिजिकल हुआ करता था, मतलब एक प्लेस हुई करती थी जहाँ हुआ करता था जहाँ पे बायर्स भी आते थे, सेलर्स भी आते थे, ऑक्शन होती थी शेयर्स की और ऐसे शेयर्स परचेज किए जाते थे या बेचे जाते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये प्रैक्टिस थोड़ी सी कम हो गई, क्योंकि देखिए बॉम्बे में होती थी ये चीज़, बॉम्बे में सेल्स और परचेजिंग होती थी शेयर्स की, और हर इंसान को थ्रू आउट द इंडिया से ट्रैवल करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता था। बॉम्बे तक कौन आ पाएगा, दो तीन दिन तो जाने में ही लग जाएंगे, अच्छा सारा टाइम वेस्ट हो जाएगा, और सिर्फ शेयर्स खरीदने जाओ तो कैसे जाओ।
तो इन्होंने बोला ये बहुत ही ना ज़्यादा, अ, मतलब मुश्किल हो रहा है किसी के लिए भी। फिर आगे हमारे यहाँ पे डिजिटल इंडिया, अब डिजिटल इंडिया आया तो इन्होंने बोला एक काम करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म पे इसे शिफ्ट करते हैं, क्योंकि जहाँ आपने इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म पे शिफ्ट किया हर कोई अपने घर से उसे एक्सेस कर सकता है। तो इन्होंने बोला बिल्कुल ऐसे ही कीजिए, और ऐसा ही हुआ। जो फिजिकल वर्ल्ड था उसको हमने ट्रांसफ़र कर दिया एक वर्चुअल मार्केट में। अब वर्चुअल का मतलब क्या होता है? वर्चुअल एक ऐसी चीज़ है जिसकी फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होती, इलेक्ट्रॉनिक एग्जिस्टेंस होती है। तो वर्चुअल मार्केट बना दिया हमने कि अब इसकी सेलिंग और बाइंग कहाँ होगी? ऑनलाइन होगी, मतलब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे we will be buying and selling it. तो ऐसे घर से हमने उसे किस पे कन्वर्ट कर दिया? हमने उसे पीसी में कन्वर्ट कर दिया कि पीसी से अब हम क्या कर सकते हैं, अपनी बाइंग एंड सेलिंग कर सकते हैं विदाउट कहीं पे जाए हुए। तो सेलर भी एक पीसी इस्तेमाल कर रहा होगा, बायर भी एक पीसी इस्तेमाल कर रहा होगा, और दोनों ही वर्चुअल मार्केट की हेल्प से अपने शेयर्स बेच और खरीद पाएंगे। It is a market hosted by the institute or any such government body where shares, stocks, debentures, bonds, futures, options, ये सारी चीज़ें ट्रेड की जाती हैं। आई होप आपको शेयर्स का मतलब पता है एंड आई होप आपको स्टॉक का भी मतलब पता है, मतलब कॉम्बिनेशन ऑफ शेयर्स। डिबेंचर्स मतलब क्या, एक सॉरी बोरोड फंड की तरह ट्रीट किया जाता है। बॉन्ड्स भी काइंड ऑफ एक लोन होता है, बस किस में कन्वर्ट कर दिया, सिक्योरिटीज में कन्वर्ट कर दिया। फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस भी शेयर्स का ही एक हिस्सा रहता है, अलग-अलग ट्रेडिंग वे रहता है इसमें। बहुत इंटेंस चीज़ है, अभी आपके काम की नहीं है, ये हम पढ़ेंगे ट्वेल्थ में जाके। सो ये बोलते हैं इन सारी चीज़ों की ट्रेडिंग होती है, शेयर्स की ट्रेडिंग होती है, डिबेंचर्स की होती है, स्टॉक्स की होती है, बॉन्ड्स की होती है, और जहाँ पे इनकी ट्रेडिंग होती है उस मार्केट को हम बोलते हैं स्टॉक एक्सचेंज। फिर they have said a stock exchange is a meeting place for buyers and sellers. यहाँ वो लोग भी आते हैं जिन्हें शेयर्स बेचने होते हैं, वहाँ यहाँ वो लोग भी आते हैं जिन्हें शेयर्स खरीदने होते हैं। So it's a kind of a meeting place for both of them. So stock exchange is nothing, just a market जहाँ पे क्या होता है, शेयर्स बेचने वाले आते हैं, शेयर्स खरीदने वाले आते हैं, स्टॉक बेचने वाले आते हैं, स्टॉक खरीदने वाले आते हैं, डिबेंचर्स बेचने वाले आते हैं, डिबेंचर्स खरीदने वाले आते हैं। अब बेचने वाला कौन हो सकता है? बेचने वाला कैन बी अ कंपनी, है ना, कोई नई कंपनी आई है उसको अपने शेयर्स बेचने हैं, वो आ जाएगी। कोई इंसान हो सकता है जिसके पास ऑलरेडी वो शेयर्स हैं और वो अब वो शेयर्स नहीं रखना चाहता है, वो भी अपने शेयर्स बेचने आ सकता है यहाँ पे। तो काइंड ऑफ जिसके पास भी वो शेयर्स हैं वो यहाँ पे आ सकता है और अपने शेयर्स बेच सकता है। तो this is what a market where Buying and selling is to be done. और इसकी रेगुलेशन करता है कौन? सेबी, जो हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था। आई होप आपको स्टॉक एक्सचेंज का मतलब समझ में आया होगा। इस कॉन्सेप्ट को और ज़्यादा पढ़ेंगे हम फ्यूचर वीडियोस में, प्लस ट्वेल्थ में तो और डिटेल्ड में पढ़ेंगे। That's it for this video. अगर प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में सी, जब हम पढ़ रहे थे हमारे नॉर्मल प्रमोशन वाला टाइम, तो हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी थी उसमें, तो इसमें एक दो बार प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट का जिक्र हुआ था। यहाँ हम एग्जैक्टली बात करेंगे कि प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट होते क्या हैं। देखिए, शॉर्ट में समझाया जाए, प्रिसाइज वे में समझाया जाए तो ऐसे मानिए प्रमोशनल स्टेज है, मतलब वो स्टेज है जब प्रमोटर अपना आइडिया लेके आया है, बाकी चीज़ें एग्जीक्यूट कर रहा है, बाकी सब देख रहा है। प्लस एक ऐसी स्टेज है जब आपके हाथ में सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आ गया है। सो प्रमोशनल स्टेज है, ये कंप्लीट होती है, फिर इनकॉर्पोरेशन स्टेज आती है, वो कंप्लीट होती है और उसके बाद आपको मिलता है आपका सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। इन दोनों टाइम पीरियड के बीच में अगर प्रमोटर किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करता है, मतलब इसके और इसके टाइम के बीच में अगर प्रमोटर किसी के भी साथ कॉन्ट्रैक्ट करता है तो उससे हम बोलते हैं प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट। जिसका मतलब क्या हुआ, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो कि सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन हाथ में आने से पहले ही हो गया हो। ये जनरली क्यों किया जाता है? ये जनरली इसलिए किया जाता है कि मान लीजिए अभी इनकॉर्पोरेशन नहीं हुआ है लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट अफेयर है, कुछ ऐसी चीज़ है जिसको रेसिस्ट किया ही नहीं जा सकता, तो उस टाइम पे अभी कंपनी तो फॉर्म हुई नहीं है क्योंकि सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन नहीं आया, लेकिन बीइंग अ प्रमोटर वो तो कुछ फैसले ले सकता है, वो तो कुछ कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है कंपनी के बिहाफ पे, तो उन्होंने बस वही कॉन्ट्रैक्ट किया है जिसे हम बोलते हैं प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट। लेकिन इसके होते हैं कुछ नेगेटिव इफेक्ट्स। आइए पढ़ते हैं क्या। During the promotion of the company, promoters enter into certain contracts with the third parties on the behalf of company. मतलब during the promotion of the company, promotion जब हो रही होती है कंपनी की, तो प्रमोटर्स कुछ ऐसे कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं थर्ड पार्टीज के साथ कंपनी के बिहाफ पे, और उन्हीं कॉन्ट्रैक्ट्स को बोला करते हैं हम प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट्स और प्री इनकॉर्पोरेशन कॉन्ट्रैक्ट्स। अब प्री इनकॉर्पोरेशन कॉन्ट्रैक्ट आपको ज़्यादा अच्छे से याद रहेगा क्योंकि इसमें वर्ड इनकॉर्पोरेशन आ गया और प्री मतलब उससे पहले, तो प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या होता है, इनकॉर्पोरेशन के पहले साइन किए गए कॉन्ट्रैक्ट्स। तो यहाँ से तो बहुत सिंपल वे में समझ में आ जाएगा।
Then they say these are not legally binding on the company. ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स कंपनी के ऊपर लीगली बाइंडिंग नहीं होते हैं। ऐसे लोग जिनको लगता है कि प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट कंपनी के ऊपर लागू हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं होता है। जब कंपनी इनकॉर्पोरेट हो जाती है तब कंपनी के पास ऑप्शन होता है कि वो चाहे तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को अपने नाम पे दोबारा से बना सकती है। तो सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आपके हाथ में आ गया है, अब आपके पास ये ऑप्शन है कि ये जो प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट बने थे वो आप दोबारा से बना सकती हैं। किसके नाम पे? कंपनी के नाम पे, क्योंकि अभी तक वो किसके नाम पे थे? प्रमोटर के नाम पे थे। सो, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट कभी भी लीगली बाइंडिंग नहीं होते हैं, वो वेट करते हैं कि कंपनी इनकॉर्पोरेट हो जाएगी तो उसके बाद हम इसे फिक्स करवा देंगे। A company cannot be forced to honor a preliminary contract. कभी भी हम किसी भी कंपनी को फोर्स नहीं कर सकते कि आपको प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट में जो मेंशन है उसकी चीज़ें पूरी करनी पड़ेंगी। मान लीजिए प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट में लिखा था कि कंपनी इनकॉर्पोरेट होने के बाद इतना इतना पैसा इतने इतने लोगों को देगी, ये ये काम करने के। अब वो लोग आए पर कंपनी ने बोला हम आपको हायर नहीं करना चाहते, हम दूसरे लोगों को हायर करना चाहते हैं। तो ऐसे में सामने वाला इंसान कंपनी के साथ फोर्स नहीं कर सकता, सामने वाला इंसान कंपनी के ऊपर प्रेशर क्रिएट नहीं कर सकता। रीज़न बीइंग वो चीज़ कंपनी ने अपने हाथ से की ही नहीं थी, और company being a separate legal entity कभी भी जो भी कॉन्ट्रैक्ट करती है अपने नाम से करती है, और ऐसा कॉन्ट्रैक्ट सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन से जो पहले हुआ है वो कंपनी के नाम पे नहीं हुआ है, क्योंकि अभी तक आपको नाम ही नहीं पता कि कंपनी का क्या होने वाला है, कंपनी फॉर्म ही नहीं हुई है, तो आप कॉन्ट्रैक्ट कैसे कर सकते हैं। तो प्रमोटर द्वारा किया गया हर वो कॉन्ट्रैक्ट प्रमोटर की ही पर्सनल लायबिलिटी होता है। जैसे कि यहाँ पे लास्ट पॉइंट में लिखा हुआ है, promoters however remain personally liable for to third parties for these contracts. मान लीजिए कभी भी डैमेज होता है थर्ड पार्टी का, तो प्रमोटर वो डैमेज अपनी जेब से भरेगा, कंपनी को पैसे देने के लिए मजबूर नहीं करेगा। सो, हमने क्या पढ़ा, ये ऐसे कॉन्ट्रैक्ट हैं जो कि प्रिलिमिनरी नेचर के हैं, मतलब आपका सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन नहीं आया है उससे पहले ही आप क्या कर रहे हैं, किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं। अब कंपनी तो इनकॉर्पोरेट हुई नहीं है, कॉमन सील तो लग नहीं पाएगी कॉन्ट्रैक्ट पे, तो किसी को साइन करने पड़ेंगे, और ये साइन कौन कर रहा है, प्रमोटर साइन कर रहा है। एंड ऐसा मानिए कि कंपनी ऐसी चीज़ों के लिए फोर्स नहीं की जा सकती कि ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को फुलफिल करें, क्योंकि ये कंपनी की ऑब्लिगेशन है ही नहीं, क्योंकि कंपनी ने साइन ही नहीं किया। तो ऐसे सिनेरियो में you can not force a company for such a thing.
So during the promotion of the company promoters ऐसे कुछ कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं कंपनी के बिहाफ पे, लेकिन क्योंकि वो प्रमोटर द्वारा साइन किया गया है इसलिए प्रमोटर ही पर्सनली लायबल होगा ऐसे कॉन्ट्रैक्ट के लिए, कंपनी लायबल नहीं होगी। और ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं हमारे कौन से? प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट्स। एक और टर्म पढ़ी थी हमने प्रोविजनल कॉन्ट्रैक्ट्स करके, वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं। सो स्टे प्रोविजनल कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में। See in my previous video हम लोगों ने बात की प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में। मैंने आपको बताया ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स जो कि इनकॉर्पोरेशन से पहले ही साइन कर दिए जाते हैं प्रमोटर द्वारा ऑन बिहाफ ऑफ कंपनी, वो होते हैं हमारे प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट्स। यहाँ हम बात करेंगे प्रोविजनल कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में, जो बोलते हैं ऐसे कॉन्ट्रैक्ट जो कि सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन के बाद साइन होते हैं लेकिन certificate of commencement of business के पहले साइन होते हैं। यहां से आपको एक क्लियर इंडिकेशन मिल जाना चाहिए कि ये कॉन्ट्रैक्ट्स सिर्फ और सिर्फ पब्लिक कंपनी में पाए जा सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ पब्लिक कंपनी में पाए जा सकते हैं। अब आप पूछेंगे अगर कि मैम ऐसा क्यों बोला आपने, तो थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाइए और मुझे बताइए कि certificate of commencement of business कौन सी कंपनी लेती है? सिर्फ पब्लिक नेचर की कंपनी लेती है ना, प्राइवेट्स को तो नहीं लेना पड़ता ये सर्टिफिकेट। प्राइवेट तो सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन के बाद ही अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकता है। तो यहाँ हम बोल रहे हैं ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स जो कि सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन के बाद साइन किए गए हैं लेकिन सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट के पहले साइन किए गए हैं, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स को हम बोलते हैं प्रोविजनल कॉन्ट्रैक्ट्स। और यहीं अगर सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन से पहले आपने वो कॉन्ट्रैक्ट साइन किया होता तो वो कौन सा कॉन्ट्रैक्ट होता? वो होता आपका प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट। सो पढ़िए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, the contracts which are entered by a company after incorporation, word focus में डालिएगा, after incorporation but before it is entitled to commence business, that is certificate of commencement of business is issued to the company are provisional contracts. मतलब ऐसे कॉन्ट्रैक्ट जो किसके आफ्टर हुए हैं, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन के, बट किसके बिफोर हुए हैं, certificate of commencement of business के। और ऐसे कॉन्ट्रैक्ट सिर्फ कौन कर सकता है, पब्लिक कंपनी कर सकती है, क्योंकि certificate of commencement of business किसको चाहिए होता है, सिर्फ पब्लिक कंपनी को चाहिए होता है। Can be enforced only on receiving certificate of commencement of business. ये बोलते हैं कि ऐसे कॉन्ट्रैक्ट जो प्रोविजनल नेचर के होते हैं, अगर आपको इनको एनफोर्स करना है, मगर मतलब अगर आपको इनको एग्जिस्टेंस में लाना है, एक्चुअली एग्जीक्यूट करना है, तो आपको वेट करना पड़ेगा इस सर्टिफिकेट का। अगर आपको प्रोविजनल कॉन्ट्रैक्ट्स को एनफोर्स करना है तो you will have to wait for what, हमारा certificate of commencement of business. फिर ये बोलते हैं applicable to only public companies. मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ ये किसके ऊपर एप्लीकेबल होंगे, सिर्फ पब्लिक कंपनीज पे एप्लीकेबल होंगे। रीजन उसका यही है कि सिर्फ पब्लिक कंपनी को ही ये सर्टिफिकेट लेना पड़ता है, प्राइवेट कंपनी इसके बाद अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकती है। और प्राइवेट कंपनी अगर सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन के बाद कोई कॉन्ट्रैक्ट करती है तो that is considered to be a valid contract और उसको प्रोविजनल या प्रिलिमिनरी का नाम नहीं दिया जाता है। सो प्रोविजनल कॉन्ट्रैक्ट में हमने क्या पढ़ा, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन के बाद आपने ये साइन किया है, लेकिन सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट के पहले आपने ये पर्टिकुलर, अ, कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स को हम बोलते हैं प्रोविजनल कॉन्ट्रैक्ट्स। और प्रोविजनल कॉन्ट्रैक्ट्स को एनफोर्स किया जा सकता है, रेटिफाई किया जा सकता है। रेटिफाई मतलब एक्चुअली उसको परमिशन देना कि हाँ यार कर लो इसको एग्जीक्यूट, तो रेटिफाई किया जाता है, एनफोर्स किया जा सकता है, लेकिन you will have to wait for what, this particular certificate. जब तक certificate of commencement of business आपके हाथ में नहीं आता है तब तक आप इस कॉन्ट्रैक्ट को एनफोर्स नहीं कर सकते हैं। अगेन ये बोलता है can be enforce only on receiving certificate of commencement of business, plus last में ये क्या बोल रहा है, applicable for only public company, सिर्फ पब्लिक कंपनी पे ही ये चीज़ क्या होगी, एप्लीकेबल होगी, क्योंकि सिर्फ उसी कंपनी को क्या चाहिए होता है, certificate of commencement of business. I hope आपको समझ में आया होगा। इन आवर नेक्स्ट वीडियो हम बात करने वाले हैं difference between provisional contracts and preliminary contracts. So stay tuned. Difference between preliminary contracts and provisional contracts के बारे में। सी ये क्या बोलते हैं, दे से कि आ, हमारे कॉन्ट्रैक्ट्स जो कि एक्चुअली कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं माने जाते अनलेस एंड अनटिल उन्हें रेटिफाई किया हो या दोबारा नहीं बनाया जाओ जाए, तो वो दो तरह के होते हैं। एक होते हैं प्रिलिमिनरी, दूसरे होते हैं प्रोविजनल। यहाँ हम एग्जैक्टली पढ़ेंगे कि उन दोनों में डिफरेंस क्या होता है। As you can see we have mentioned preliminary on one side and provisional on another side. यहाँ बेसिस जो हमने सेलेक्ट किया है वो है पर्सन जो कि साइन करता है वो पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट। फिर है टाइम, मतलब एग्जैक्टली कब वो पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट एग्जिस्टेंस में आता है, और फिर उसकी लीगल टर्म्स के बारे में, अ, बात की गई है कि एग्जैक्टली उसका ट्रीटमेंट कैसे कराया जाता है, कैसे उसे इफेक्ट में लाया जाता है।
फर्स्ट पर्सन की बात हो रही है तो प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट क्योंकि प्री इनकॉर्पोरेशन कॉन्ट्रैक्ट होता है, प्री इनकॉर्पोरेशन कॉन्ट्रैक्ट, तो प्री इनकॉर्पोरेशन स्टेज में सिर्फ एक ही बंदा एक्टिव होता है और वो होता है हमारा प्रमोटर, जो कि वो एक आइडिया लेके आता है और बाकी सारी चीजें करता है। तो promoter enters into this contract. तो ये वाला कॉन्ट्रैक्ट किसके द्वारा साइन किया जाता है? प्रमोटर द्वारा साइन किया जाता है on the behalf of what company. यहाँ पे on the other side provisional contracts जो है वो किसी सिग्नेटरी द्वारा साइन किया जा सकता है या फिर मैनेजर द्वारा साइन किया जा सकता है। अब मैम सिग्नेटरी कैसे एग्जिस्टेंस में आया? बेटा सिग्नेटरी तो एग्जिस्टेंस में आ ही गया होगा ना, क्योंकि सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन जो है वो तो हमारा पहले ही आ चुका है और सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन से पहले ही हमारे सारे सिग्नेटरीज डिसाइड हो जाते हैं, तो सिग्नेटरीज तो एग्जिस्टेंस में आ ही गए हैं। उसके बाद कंपनी भी क्या है, ऑलमोस्ट शुरू हो गई है, it is just waiting for commencement business, uh, uh, certificate. So basically कोई भी इंसान जिसको हमने मैनेजर के पोस्ट पे रख लिया हो वो भी साइन कर सकता है हमारा provisional contract, at the same time signatory भी साइन कर सकता है। सो, यहाँ साइनिंग अथॉरिटी किसके पास होती है? प्रमोटर के पास होती है। वेरएज यहाँ साइनिंग अथॉरिटी किसके पास होती है? कोई भी मैनेजर या फिर सिग्नेटरी साइन कर सकता है। टाइम यहाँ बोलते हैं इन द प्रमोशन स्टेज। आप प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट कब साइन करते हैं? जब आप प्रिलिमिनरी, जब आप प्रमोशनल स्टेज में होते हैं, मतलब सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आपको नहीं मिला, उससे पहले कौन सी स्टेज रहती है? प्रमोशन स्टेज रहती है। तो प्रमोशन स्टेज में ही जो साइन होते हैं वो सारे प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट बोले जाते हैं। On the other side after the incorporation stage, incorporation stage का असर ही यही होता है कि आपके हाथ में सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आ जाता है। तो सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन अगर आपके हाथ में आ गया है, उसके बाद अगर आप कोई साइन कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट, तो वो तो कौन से होते हैं? वो प्रोविजनल कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। अब आपको ये चीज़ें थोड़ी सी ऐसी लग रही होंगी कि आपके ऊपर से जा रही हैं, क्यों? क्योंकि आपने मेरे वो वीडियोस नहीं देखे हैं जिसमें स्टेजेस मैंने डिस्कस की हैं। तो अगर आपने नहीं देखे हैं और आपको ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो आप प्लीज़ वो स्टेजेस वाले वीडियोस पहले देख के आइए, तभी आपको ये प्रॉपरली समझ में आएगा। लास्ट इज लीगल। ये बोलते हैं अगर हमें प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट को एक्चुअली ठीक करना है, इफेक्टिव बनाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? ये बोलते हैं it has to be ratified by one of the signatories to become legal.
Better not write this word, just write simply कि प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट को अगर हमें इफेक्ट में लाना है तो कंपनी इनकॉर्पोरेशन के बाद कंपनी को वो सामने वाले इंसान के साथ एक और कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेना चाहिए जो कंपनी के नाम पे रहेगा। At the same time other party will be that particular person. So अगर कॉन्ट्रैक्ट आपको इफेक्ट में लाना है, एनफोर्स करना है, कौन से वाला, प्रिलिमिनरी वाला, तो उसे रेटिफाई मत कीजिएगा क्योंकि रेटिफाई करना अलाउड नहीं है। आप उसे क्या कर सकते हैं, दोबारा से एक कॉन्ट्रैक्ट बना सकते हैं जो आप कब बनाएंगे, जब आपका पर्टिकुलर, अ, अ, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आ चुका है और आपकी कंपनी फॉर्म हो चुकी है। ऐसे सिनेरियो में कंपनी एक और कॉन्ट्रैक्ट बनाएगी जिसमें एक साइड कंपनी का नाम लिखा जाएगा और दूसरी साइड उस पर्टिकुलर इंसान का नाम लिखा जाएगा, थर्ड पार्टी का नाम लिखा जाएगा जिसके साथ वो पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है। ऑन द अदर साइड जब हम इसके बारे में बात करें तो ये बोलते हैं the contract can be put into action after the commencement of business and it is a legal document. जैसे ही आपके पास सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट आ जाता है उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, उसके बाद आप इस पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट को इफेक्ट में ला सकते हैं, एनफोर्स कर सकते हैं, that will be allowed. So हमने दोनों के डिफरेंसेस पढ़े, हमने पढ़ा प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट को एनफोर्स करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है as compare to provisional contract क्योंकि यहाँ पे थोड़ी चीज़ें चेंज हो जाती हैं। जब हम बात कर रहे थे हमारी कंपनी इनकॉर्पोरेशन की, फॉर्मेशन की और बाकी सारे प्रोसीजर की, तो हमने वहाँ पे मेंशन किया था दो तीन वीडियोस में स्पेशल रेजोल्यूशन, और मैंने आपको बोला था कि स्पेशल रेजोल्यूशन के बारे में मैं आपको इंडिविजुअल वीडियो में बताऊंगी क्योंकि वहाँ पे बताना इट वाजंट पॉसिबल। सो इस वीडियो में मैं ना सिर्फ आपको स्पेशल रेजोल्यूशन के बारे में बता रही हूँ, बट मैं आपको ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन के बारे में भी बता रही हूँ। First of all we need to understand what is this term resolution. Resolution का मतलब होता है जब हम कोई चीज़ डिसाइड करते हैं। मान लीजिए एक मीटिंग है बहुत बड़ी जिसमें बहुत सारे लोग एक पर्टिकुलर मुद्दे पे कोई डिसीजन लेना चाह रहे हैं, तो वो मिलके जो डिसीजन लेते हैं वो हमारा कहलाया जाता है resolution. It can be ordinary, it can be special. कैसे वो ऑर्डिनरी बनता है और कैसे वो स्पेशल बनता है वही पढ़ेंगे हम इस पर्टिकुलर वीडियो में। थोड़ा सा डिफरेंस वाले वे में भी हो जाएगा, सो that अगर आपका कभी क्वेश्चन आता है ऑर्डिनरी और स्पेशल में डिफरेंस बताइए तो आप इजीली बता पाए। First it says an ordinary resolution is one which is passed in the company's general meeting. एक चीज हमेशा याद रखिएगा कि ऑर्डिनरी और स्पेशल की बात कभी आएगी जब हम जनरल मीटिंग की बात कर रहे होंगे। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मीटिंग में कभी भी इस चीज की बात नहीं आती। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मीटिंग में it is normal resolution. General meeting में ही हम स्पेशल रेजोल्यूशन या फिर ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन के बारे में बात करते हैं।
So what it says कि कंपनी का जनरल मीटिंग हो रहा था, उसमें सिंपल मेजॉरिटी से अगर हमने कोई डिसीजन लिया है तो सिंपल मेजॉरिटी का मतलब क्या होता है? 51%, मतलब जो लोग अगेंस्ट में खड़े हुए हैं उससे एक एक्स्ट्रा परसेंट इधर होना चाहिए जो फेवर में खड़ा हुआ है। जो लोग अगेंस्ट में खड़े हुए हैं उससे एक ही परसेंट ऐसा होना चाहिए जो कि, अ, फेवर में खड़ा हुआ है। तो this is what our general majority. On the other side जब हम स्पेशल रेजोल्यूशन के बारे में बात करते हैं, they say the votes cast in favour of the resolution whether in person और by proxy are not less than 3 times the vote cast against the resolution by member so entitled. I know काफ़ी टफ लैंग्वेज लग रही होगी, लेकिन मतलब समझेंगे यू विल बी लाइक अरे इतनी सी इजी चीज़ को आपने डिफिकल्ट बना दिया। ये बोलते हैं जब जो फेवर में बोलने वाले हैं वो 75% हो और जो अगेंस्ट बोल रहे हैं वो 25% हो, तो ऐसे में हम बोलते हैं कि ये हमारा है स्पेशल रेजोल्यूशन। तो हम एक पर्टिकुलर चीज़ पे, एक पर्टिकुलर मुद्दे पे डिस्कशन कर रहे थे और उसमें ऐसा हुआ कि जो फेवर में बोल रहे थे वो 75% की मेजॉरिटी रख रहे थे, तो ये ऐसा रेजोल्यूशन हमारा कहलाया जाएगा स्पेशल रेजोल्यूशन। मतलब ऐसे रेजोल्यूशन को फॉर्म करने में बहुत सारे लोगों ने अपने एफर्ट्स लगाए हैं, बहुत सारे लोगों की मंजूरी है, तो ऐसा resolution will be called as what? Special resolution, क्योंकि वहां पे जो फेवर में बोल रहे हैं वो अगेंस्ट में बोलने से तीन परसेंट, मतलब, अ, 3 टाइम्स है, मतलब बेसिकली 25 वो है तो 3 टाइम्स 75 ये होगा। So this is what special resolution. फिर they say no notice is required to be given for moving an ordinary resolution. अगर हमें ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन से ही कोई चीज़ पास करानी है, कोई मुद्दा पास कराना है, तो हम स्पेशल नोटिस नहीं भेजते हैं। हमें अलग से लोगों को स्पेशल नोटिस भेज के नहीं बताना पड़ता कि किसी चीज़ पे हमें डिस्कशन करनी है। ऑन द अदर साइड जब हम इधर की बात करें स्पेशल रेजोल्यूशन की, तो they say a prior notice needs to be sent. मतलब अगर आपको किसी चीज़ पे स्पेशल रेजोल्यूशन पास कराना है तो आपको एक प्रायर नोटिस भेजना पड़ेगा। मतलब आपको सामने वाले इंसान को एक प्रायर नोटिस पहले से देना पड़ेगा, जिसमें आपको मेंशन करना पड़ेगा कि इस पार्टी में, इस मीटिंग में ज़रूर आइएगा, क्योंकि यहाँ पे हमें स्पेशल रेजोल्यूशन से चीज़ें पास करानी है। फिर they say all matters relating to company's business except those which need to be settled by a special resolution are settled in ordinary resolution. ये बोलते हैं वो मुद्दे जिन पे स्पेशल रेजोल्यूशन लगता है उनको छोड़ के बाकी जितने भी मुद्दे हैं वो ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन से ही पास होते हैं।
और वो मुद्दे जिन पे स्पेशल रेजोल्यूशन लगेगा वो एक्सक्लूसिवली मेंशन्ड होते हैं कि इस चीज में स्पेशल रेजोल्यूशन लगेगा, बी प्रिपेयर्ड, इस चीज में स्पेशल रेजोल्यूशन लगेगा, बी प्रिपेयर्ड। सो वो सारे मुद्दे जो स्पेशल रेजोल्यूशन से पास होते हैं वो इधर आ जाएंगे और वो अलग से मेंशन रहेंगे। उसके अलावा बचे खुचे जितने भी मुद्दे हैं वो ऑर्डिनरी में आएंगे जो कि अलग से स्टेटेड नहीं होते। लास्ट ये बोलते हैं और ordinary resolution does not need to be registered with the registrar. जब आप किसी मुद्दे पे ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन लेते हैं तो वो अलग से आरओसी को नहीं बताना पड़ता है। वेयर एज कभी आप किसी मुद्दे पे स्पेशल रेजोल्यूशन लेते हैं तो आपको आरओसी को इन्फॉर्म करना पड़ता है कि आरओसी हमने एक स्पेशल रेजोल्यूशन पास किया है और वो भी थर्टी डेज के अंदर अंदर। आज अगर मैं स्पेशल रेजोल्यूशन ले रही हूँ तो तीस दिन के अंदर अंदर मुझे आरओसी को बताना पड़ेगा कि आरओसी देखिए मैंने स्पेशल रेजोल्यूशन लिया है, मेरी कंपनी ने स्पेशल रेजोल्यूशन लगाया है, here is the copy, please check it. और इसके लिए अलग से फॉर्म भी प्रिस्क्राइब्ड है जो कि ऑर्डिनरी में नहीं होता है। सो, कह सकते हैं कि इम्पॉर्टेंट मुद्दे जिन पे हमें बहुत ज़्यादा सोच विचार की ज़रूरत होती है, जिसमें बहुत ज़्यादा मेजॉरिटी की ज़रूरत होती है, उसके लिए हम स्पेशल रेजोल्यूशन पास करते हैं। वेयर एज बचे खुचे मुद्दे जिन पे इतना ज़्यादा फोकस नहीं चाहिए होता उनके लिए हम ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास करते हैं। So this was what ordinary resolution versus special resolution. I hope अब आपको समझ में आया होगा कि स्पेशल रेजोल्यूशन का मतलब क्या होता है, that is 75% majority, whereas ordinary resolution का क्या मतलब होता है, मतलब 51% मेजॉरिटी। CLB के बारे में see in my previous videos मैंने इसका एक रेफरेंस दिया था कि कभी भी कंपनी को अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो CLB के पास जाती है, दैट इज कंपनी लॉ का एक अलग से बोर्ड बना हुआ है उसके पास जाती है। सो, ये एग्जैक्टली है क्या, फंक्शंस क्या हैं, कितनी पावर्स हैं, किसको रिप्लेस किया, इन सब चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। आइए जानते हैं क्या लिखा है इसमें। ये बोलता है कि कंपनी लॉ बोर्ड जो है हमारा, ये it's a quasi judicial body. सबसे पहले इस वर्ड का मतलब समझते हैं, क्वासी जुडिशियल बॉडी। क्वासी का मतलब होता है partial, which is not fully, partial या फिर पार्टली। सो बेसिकली क्वासी का मतलब क्या हुआ, जो आधा अधूरा है, कंप्लीट नहीं है। क्वासी जुडिशियल बॉडी, जुडिशियल बॉडी का मतलब है कोर्ट, काइंड ऑफ बोल सकते हैं। जुडिशियल बॉडी मतलब जो जजेस वाला काम करती है, जुडिशरी वाला काम करती है, वो कौन करता है? कोर्ट करता है। तो ये बोलता है कि सीएलबी बेसिकली एक क्वासी जुडिशियल बॉडी है। दैट मीन्स ये कोर्ट के फंक्शंस तो करेगी लेकिन ये कंप्लीट कोर्ट नहीं है। इट्स अ क्वासी कोर्ट, मतलब पार्शियल कोर्ट है, मतलब ये ऐसे काम करती है जो कोर्ट्स करते हैं लेकिन कंप्लीटली नहीं करती है, आधे अधूरे करती है। मतलब इसमें ऐसी कुछ चीजें आपको मिलेंगी जो शायद आपको कोर्ट में नहीं मिल सकती कभी, या फिर आपको ऐसी भी चीजें मिलेंगी जो शायद आपको कोर्ट में मिलती हैं। तो it's a combination of two. इसको आजकल की डेट में हम ट्रिब्यूनल के नाम से भी जानते हैं, मतलब tribunal is also a quasi judicial body. उसमें क्या होता है वो हम एनसीएलटी जब पढ़ रहे होंगे उस टाइम पे पढ़ेंगे। फिलहाल ये समझिए कि सीएलबी का रोल एक क्वासी जुडिशियल बॉडी का था, मतलब इसके पास जजेस की तरह कुछ जजमेंटल वाली पावर थी, मतलब कुछ जजमेंट वाली पावर थी कि कोई सिनेरियो अगर आता है इसके पास तो ये अपनी जजमेंट उस पर्टिकुलर सिनेरियो में सुना सकते हैं, बट ये कंप्लीट कोर्ट नहीं माने जाते हैं। सी ये बोलता है it's a quasi judicial body exercising equitable jurisdiction which was earlier being exercised by High Court and the central government. ये बोलता है पहले ये काम जो कि आजकल सीएलबी कर रहा है वो या तो हाई कोर्ट किया करता था या सेंट्रल गवर्नमेंट किया करती थी। तो पहले ये काम ये दोनों बॉडीज किया करती थी, लेकिन आजकल हमने क्या ला दिया है, सीएलबी ला दिया है। तो हाई कोर्ट से वो पावर ले ली है उनको, उन केसेस के जो आजकल कहाँ जा रहे हैं, एग्जैक्टली सीएलबी में जा रहे हैं। फिर ये बोलता है the board has powers to regulate its own procedure. ये बोलता है हमने कोई अलग से एक्ट नहीं बनाई है इसके लिए कि हम अलग से एक्ट दे रहे हैं कि भैया सीएलबी तुम्हें ऐसे ऐसे काम करना है, तुम्हें ये ये प्रोसीजर्स फॉर्म करने हैं, ये ये प्रोसीजर्स फॉलो करने हैं, ऐसा कुछ नहीं है। इन्होंने अपने लिए खुद के लिए एक ऐसी रेगुलेशन बनाई है कि सीएलबी में कैसे केसेस आएंगे, कैसे उनका डिसीजन लिया जाएगा, कैसे एक्ट किया जाएगा और फाइनली उसका क्या रिजल्ट रहेगा। तो ये सारी चीजें ये खुद ही रेगुलेट करेंगे। The CLB has framed Company Law, Law Board Regulation 1991. तो ये एक रेगुलेशन थी जो सीएलबी ने अपने लिए लाई थी, जिसके चलते हुए वो सारी चीज़ें जो शायद कल इसे ज़रूरत हो वो इसमें दे रखी हैं, ताकि आगे चल के कॉन्फ्लिक्ट भी ना हो या फिर कोई ऐसे सेकेंड थॉट्स ना जाए। Prescribing the procedure for filing the application petition before it. ये बोलता है कोई इंसान है, जिसको कोई तकलीफ है कंपनी से रिलेटेड। अब कंपनी लॉ का ये बोर्ड है तो दैट मीन कंपनी लॉ के अफेयर्स देखता होगा। तो ये इंसान था जिसे कंपनी लॉ के मतलब किसी भी प्रोविजन प्रोविजन से कोई भी प्रॉब्लम थी, तो ये कहाँ जाएगा? ये अब हाई कोर्ट नहीं जाएगा या फिर ये सेंट्रल गवर्नमेंट के पास नहीं जाएगा, जो कि ये पहले जाया करता था, अब नहीं जाएगा। अब ये कहाँ जाएगा? अब ये जाएगा सीएलबी के पास। और ये बोलते हैं हमने सीएलबी के लिए अलग से प्रोसीजर भी नहीं बनाया है, सीएलबी ने खुद के लिए एक प्रोसीजर बनाया है। तो खुद के लिए इन्होंने एक प्रोसीजर बनाया है जो हम फॉलो करते हैं, मतलब जो ये पर्टिकुलर सीएलबी में फॉलो करते हैं। और अगर एक इंसान को अब एक्चुअली अप्रोच करना है सीएलबी को, तो उसी तरीके से करना पड़ेगा जैसे उस रेगुलेशन में लिखा हुआ है। Name of that regulation is what? Company Law Board Regulations 1991। So basically क्या करेंगे, ये इसी प्रोसीजर में जो ये प्रोसीजर यहाँ पे मेंशन है उसी के अकॉर्डिंग सारी फाइलिंग करेंगे। Any person aggrieved by the decision or order of company law board may file an appeal to high court. Okay, first मैं आपको ये वर्ड अपील का मतलब बताती हूँ क्या होता है। अपील का मतलब होता है, मान लीजिए एक इंसान है, एक केस लेके जा रहा है कोर्ट में, ठीक है। अब क्या हुआ, ये कोर्ट का फैसला इसके अगेंस्ट आ गया। अब ये सेटिस्फाइड तो होगा नहीं, नहीं होगा ना, तो ये इसे क्या बोलेगा कि मैं ऊपर वाले कोर्ट के पास जाऊंगा, मैं ऊपर वाले कोर्ट के पास जाऊंगा। तो ये ऊपर वाले कोर्ट के पास क्या लेके जा रहा है, ये लेके जा रहा है अपील। तो इसका क्या मतलब हुआ कि जब हम छोटे कोर्ट के फैसलों से खुश नहीं होते हैं तो हम उसके अगेंस्ट अपील लेके हायर कोर्ट्स के पास जाते हैं और वहाँ पे अपनी बात रखते हैं और उनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि जो जजमेंट लोअर कोर्ट ने नहीं दी वो आप दीजिए। लेकिन ये अपील म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग वाले केसेस में नहीं होती है। फर्स्ट से दोनों पार्टीज थी, इन्होंने म्यूचुअली डिसाइड किया, इन्होंने क्या किया, म्यूचुअली डिसाइड किया कि हमें तो क्या करना है कि ये केस की सेटलमेंट ऐसे करनी है। उसके बाद क्या हुआ, इसको अचानक से सपना आया कि नहीं यार ऐसे नहीं होना चाहिए था, मेरे को ना और फायदा हो सकता था। तो इसने क्या किया, अपील लेके हाई कोर्ट के पास चला गया। तो हाई कोर्ट ऐसी अपील्स एंटरटेन नहीं करेगा क्योंकि यहाँ पे आपने जो डिसाइड किया है वो म्यूचुअली डिसाइड किया है। अपील सिर्फ आप उन्हीं केसेस में ले जा सकते हैं जहां पे म्यूचुअल डिसीजन की वजह से फैसला नहीं आया है, कोर्ट ने फैसला दिया था जिससे आप नाखुश हुए थे और आप उसके हायर लेवल के कोर्ट के पास जा रहे हो और क्या लेके जा रहे हो, अपील लेके जा रहे हो।
सो, ये क्या बोलता है? ये बोलता है कोई भी पर्सन जो अग्रीव्ड है, अग्रीव्ड का मतलब होता है नाखुश पर्सन, जिसके अगेंस्ट में डिक्री आई है, जिसके अगेंस्ट में फैसला आया है, अगर उसे किसी भी डिसीजन के अगेंस्ट जाना होता है, कौन से डिसीजन के जो सीएलबी ने लिया है उसके लिए, उसके अगेंस्ट जाना होता है, तो उसे फाइल करनी पड़ती है एक अपील, और वो भी कहाँ पे? हाई कोर्ट में। कितने दिन के अंदर अंदर? हमेशा देखिएगा अपील के लिए एक टाइम ड्यूरेशन दिया रहता है, इसको हम बोलते हैं लिमिटेशन पीरियड। लिमिटेशन पीरियड का मतलब होता है कि जब भी आपको कोई भी अपील फाइल करनी है तो उसके लिए कुछ दिन दिए रहते हैं, तीस दिन, साठ दिन, नब्बे दिन। उस दिन के बाद आप कोर्ट के पास अपील लेके नहीं जा सकते हैं, तो इस टाइम ड्यूरेशन के बीच में ही आपको जाना पड़ेगा, और इस पीरियड को हम बोलते हैं व्हाट? लिमिटेशन पीरियड। तो ये बोलता है हाई कोर्ट के पास जा सकते हैं विद इन सिक्सटी डेज, साठ दिन के अंदर अंदर जिस दिन आपको ये फैसला कम्युनिकेट किया गया, सीएलबी ने आपको फैसला दिया, सीएलबी के फैसले से आप नाखुश हुए, आप क्या बोले जाएंगे? आप अग्रीव्ड पार्टी बोले जाएंगे। और अग्रीव्ड पार्टी फाइल करती है अपील किसको? सीएलबी के अगेंस्ट आप फाइल करेंगी हाई कोर्ट में, और हाई कोर्ट में कितने दिन के अंदर अंदर फाइल करेंगे? साठ दिन के अंदर अंदर। और an order of this or him or question of arising out of such order. Okay, so यहाँ तक हमने पढ़ा सीएलबी के बारे में। लास्ट लाइन वाली लाइन पे अपन बाद में आएंगे, पहले रिवाइज कर लेते हैं। पहले क्या बोलता है, सीएलबी क्या है? क्वासी जुडिशियल बॉडी है, मतलब पूरी तरह से जुडिशियल बॉडी नहीं है, आधी अधूरी बॉडी है, जो कौन सा काम करती है? जजेस वाला काम करती है, लेकिन उसके अलावा और भी उसके बहुत सारे काम होते हैं। और इसने रिप्लेस किया है हाई कोर्ट को और सेंट्रल गवर्नमेंट को, क्योंकि पहले वो वो काम जो आज इसको अलॉट किए गए हैं पहले सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर हाई कोर्ट कर रहा था। फिर ये बोलते हैं इन्होंने अपने लिए अलग रेगुलेशन बनाई है अपने प्रोसीजर्स के लिए कि क्या, कैसे इनके साथ डील करना चाहिए, कैसे इनके साथ ट्रांजैक्शन होती है, उसके लिए अलग प्रोसीजर इन्होंने मेंशन किए हैं। फिर ये बोलते हैं अगर कोई इसके फैसले से खुश नहीं होता है तो वो जाता है सी एल बी के, सॉरी वो जाता है हाई कोर्ट के पास, क्या लेके? अपील लेके। हमने इतनी सारी चीजें पढ़ ली, लेकिन हमने इसका मेन एसेंस नहीं पढ़ा कि सीएलबी एग्जैक्टली होता क्या है। हमने प्रोसीजर पढ़ लिया, हमने रेगुलेशन पढ़ ली, हमने ये देख लिया कि अपील लेके कहाँ जाएंगे, ये पढ़ लिया कि इसने किसको रिप्लेस किया, लेकिन एग्जैक्टली ये करता क्या है उसके बारे में बात की जाए तो एग्जैक्टली ये करता है कि कोई इंसान है, कंपनी लॉ से उसे कोई प्रॉब्लम है, मतलब कोई भी ऐसा उसकी किसी कंपनी के साथ लड़ाई हो गई है और वो प्रोविजन जो कंपनी लॉ से एसोसिएटेड है उसके रिगार्डिंग लड़ाई हुई है, तो ऐसे सिनेरियो में ये अब सिविल कोर्ट या फिर क्रिमिनल कोर्ट या फिर हाई कोर्ट नहीं जाके कहाँ जाएगा, ये जाएगा सी एल बी के पास। सो, कहने का मतलब सिर्फ इतना सा है कि ये एक अलग तरह का कोर्ट बनाया गया है specifically for what company law की प्रॉब्लम्स के रिलेटेड। तो अब कंपनीज को सिविल कोर्ट या फिर किसी और कोर्ट में जाने की आवश्यकता नहीं है, वो डायरेक्टली आएगी इस कोर्ट के पास, इस बोर्ड के पास, ठीक है। अब ये बोलता है कि ये तो हमने सारा तामझाम पढ़ लिया, अब आते हैं हम इसके मेन लाइन पे जिसमें लिखा हुआ है now it has been replaced by NCLT। आज की डेट में हम CLB नहीं ऑर्गेनाइज करते, CLB नहीं फॉर्म करते, हमने बनाया है इसके लिए एक अलग सा ट्रिब्यूनल जिसे हम बोलते हैं NCLT। NCLT है क्या, ये हमारी फर्दर वीडियो में आप देख सकते हैं। एंड आई होप आपको CLB की कॉन्सेप्ट समझ में आई होगी NCLT के बारे में। See in my previous video हम लोगों ने पढ़ा CLB के बारे में, कंपनी लॉ का जो बोर्ड बनता है उसके बारे में। यहाँ हम NCLT के बारे में बात कर रहे हैं और मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि CLB को रिप्लेस कर दिया गया है और रिप्लेस करने वाला हमारा जो नाम है वो है NCLT। अब यहाँ पे लिखा हुआ है national company law tribunal. First of all MCQ आ सकता है, NCLT का फुल फॉर्म बताओ और उसमें आपको ये पूरा नाम लिखना पड़ेगा। तो अगर आप ये पूरा नाम लिख देते हैं तो आपका एक नंबर, दो नंबर जितने का भी क्वेश्चन आएगा सिक्योर्ड है। अब शुरू करने से पहले मैं आपको ट्रिब्यूनल की कॉन्सेप्ट समझाना चाहती हूँ कि ट्रिब्यूनल एग्जैक्टली क्या होते हैं। सी, आज तक जब इंडिया में कोर्ट्स की बात होती थी तो होती थी सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट या हाई कोर्ट या फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। इन्होंने बोला इतने सारे कोर्ट होने के बावजूद हमारे यहाँ पे इतने सारे केसेस पेंडिंग रहते हैं। हमारे यहाँ पे इतने सारे केसेस क्या रहते हैं, पेंडिंग रहते हैं। हम सबको पता है कि कितने सारे केसेस इस टाइम भी हमारे जुडिशरी के पास हैं जो कि अभी तक सॉल्व नहीं हो पाए हैं, कितने सालों से चल रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा पेंडेंसी थी। ऐसे में अगर हम इनके पास कंपनी से रिलेटेड केसेस लेके जाएंगे तो तो और इनकी बर्डन बढ़ जाएगी। बिल्कुल सही बात है, जो ऑलरेडी इतने सारे ओवरबर्डन्ड हैं इतने सारे केसेस से, अगर हम कंपनी की भी दिक्कतें लेके इनके पास पहुंच जाएंगे तो इनकी और बर्डन बढ़ जाएगी, बिल्कुल बढ़ जाएगी। अब आप नहीं चाहते ये बर्डन बढ़े तो आप क्या करेंगे? सिंपल सी बात है, आप क्या करेंगे यहाँ पे, आप इसके लिए कोई अलग सी बॉडी बनाना चाहेंगे।
ठीक है, तो आपने क्या सोचा कि एक ऐसी बॉडी बनाते हैं अलग से कंपनी लॉ के लिए जो कि जजेस वाला काम भी करे और इनकी पेंडेंसी भी कम कर दे। तो हमने बोला बहुत नेक विचार है, बिल्कुल करते हैं। सब प्लानिंग हो गई, सब तरीका आ गया, सब ड्राफ्ट तैयार हो गया। उसके बाद उठे हमारे यहाँ से जजेस and they were like, constitution में जब पावर हमें दी गई है जजमेंट करने की, तो how come आप किसी और बॉडी को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। अब आप ऐसा मानिए कि आपको बनाया गया है क्लास का मॉनिटर और सारी पावर्स आपको दी गई हैं कि किसी को अगर उठाना है, कोई बातचीत कर रहा है उसको पनिशमेंट देनी है, किसी की कोई हेल्प करनी है, बाहर जाके कुछ लेके आना है, तो ये सारे काम मॉनिटर करेगा। अब टीचर आती है क्लास में और एक बच्चे को बोलती है बेटा पानी आज से ना तुम ले आया करना, ठीक है। तो आपको गुस्सा आएगा क्योंकि वो राइट तो आपका है, आपको बीइंग अ मॉनिटर वो राइट दिया गया है, ऐसे में आप सामने वाले इंसान को आपके राइट्स कैसे दे सकते हो, आप बिल्कुल अग्री नहीं करोगे। तो इनका भी कुछ ऐसा था, इनको लग रहा था कि हमारे हाथ की चॉकलेट दूसरे के हाथ में जा रही है, तो इन्होंने बिल्कुल वहां पे रिवोल्ट कर दिया कि भैया हम तो मानेंगे नहीं इस चीज से, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है और कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है, हम जानते हैं बहुत अच्छी तरह से। तो उस टाइम पे इन्हें ये समझाया गया कि क्योंकि आपके यहाँ पे पेंडेंसी बहुत ज़्यादा है, जैसे मैंने वो एग्जाम्पल लिया क्लासरूम वाला, मॉनिटर को टीचर ने ये समझाया कि मॉनिटर आप क्लास में ऑलरेडी बहुत सारे काम कर रहे हैं, अगर मैंने आपका एक काम उठा के किसी और को दे दिया तो आप ये समझिए ना कि आपकी पेंडेंसी खत्म हो रही है। तो यहाँ पे हमने उनको एक तो पॉइंट ये समझाया कि आपकी पेंडेंसी खत्म हो रही है, और दूसरा पॉइंट हमने उन्हें ये समझाया कि ना सिर्फ आपकी पेंडेंसी खत्म हो रही है बल्कि हम उनको आपका सब्स्टिट्यूट नहीं बना रहे हैं, ही और she is a complementary thing. मतलब बेसिकली हम क्या बोल रहे हैं कि वो इंसान आपको कॉम्प्लीमेंट करने के लिए आया है, आपको सप्लीमेंट करने के लिए आया है, आपको सब्स्टिट्यूट करने के लिए नहीं आया, वो आपको रिप्लेस नहीं कर रहा। तो किसी की थोड़ी सी हेल्प लेने से अगर आपको काम बन रहा है, आपकी पेंडेंसी खत्म हो रही है, तो why not to accept that. तो इनको बात समझ में आई कि ट्रिब्यूनल्स हमें रिप्लेस करने नहीं आए हैं, जब हमें लगेगा, जो केस हमें लगेगा हमारे पास आना चाहिए, हम उनसे ले सकते हैं, इतनी पावर्स हमारी हमेशा मेंटेन रहेंगी। तो इन्होंने उस चीज़ के लिए अग्री किया कि ठीक है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ट्रिब्यूनल ले आइए, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन उठा कि ट्रिब्यूनल तो ले आए, लेकिन ऐसा क्या करे जो जजेस को लगे ना कि इनके सब्स्टिट्यूशन के लिए आया है। तो हमने ट्रिब्यूनल को बोला कि आप पूरी जुडिशियल बॉडी ना बन के ना क्या बनिए, quasi judicial body. Quasi judicial body का मतलब होता है आधी अधूरी। तो ऐसे में क्वासी जुडिशियल बॉडी कैसे बनेंगे, वो ऐसे बनेंगे कि ट्रिब्यूनल में हमने रिटायर्ड जजेस को भी बिठाना शुरू कर दिया।
रिटायर्ड जजेस को भी बिठाना शुरू कर दिया। अगर आपको पता हो तो नॉर्मल कोर्ट्स में कभी भी रिटायर्ड जजेस जजमेंट नहीं देते हैं, बट ट्रिब्यूनल्स में हमने रिटायर्ड जजेस को बिठाना शुरू कर दिया, एक चीज़ अलग हो गई। उसके साथ हमने इन्हें बोला कि कुछ कुछ एग्जीक्यूटिव बॉडीज भी आपके साथ बैठ सकती हैं या एग्जीक्यूटिव लोग, लोग भी आपके साथ बैठ सकते हैं। सो बेसिकली क्या हुआ कि हमने यहाँ पे उनको बोला कि एग्जीक्यूटिव बॉडी में से किसी को उठा के हम आपके पास बिठा सकते हैं, जो कि जजेस नहीं करते हैं पहले नॉर्मल कोर्ट्स में। नॉर्मल कोर्ट्स में हम एग्जीक्यूटिव बॉडी को नहीं बिठाते हैं क्योंकि अलग-अलग चलती हैं सारी पार्ट्स, लेजिस्लेशन अलग, एग्जीक्यूटिव अलग और जुडिशरी अलग। तो यहाँ पे हमने ये भी चीज़ अलग कर दी। फिर हमने इनको बोला कि अगर कोई आपके फैसले से नाखुश होता है तो वो अपील लेके जाएगा कहाँ पे, इधर हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट। तो ये लोग और खुश हो गए कि चलो भैया अब यहाँ पे इनकी अपील्स भी हमारे पास आएंगी, तो मतलब हमारी पावर्स तो नहीं छीनी है, हमारी जो छोटी मोटी पावर्स थी वो हमने इनको डेलीगेट कर दी है, ऐसा मान ले। तो बिल्कुल कुछ ऐसा ही हुआ और इसी पूरी कॉन्सेप्ट को बोला जाता है ट्रिब्यूनल। ट्रिब्यूनल या फिर क्वासी जुडिशियल बॉडी। और एक और चीज है जो ट्रिब्यूनल को नॉर्मल कोर्ट से डिफरेंट बनाती है और वो है स्पेसिफिक केसेस आते हैं। स्पेसिफिक केसेस आते हैं का मतलब ये है कि जैसे सिविल कोर्ट्स होते हैं वहाँ पे तो कोई भी केसेस आते हैं, कोई भी सिविल नेचर का क्रा-, वो गलती हुई है, रॉन्ग हुई है, वो इस केस कोर्ट के पास आ जाएगी। लेकिन when it comes to tribunal, tribunal के पास हमेशा एक स्पेसिफिक चीज़ से केसेस आते हैं। जैसे फर्स्ट से मैंने बोला एनसीएलटी, तो एनसीएलटी में सिर्फ और सिर्फ कंपनी लॉ से रिलेटेड केसेस ही आएंगे और कोई केसेस नहीं आ सकते हैं। तो ये स्पेसिफिक पर्पस के लिए बनाई जाती है और सिर्फ वही स्पेसिफिक केसेस ही यहाँ पे इंट्रोड्यूस किए जा सकते हैं, उसके अलावा और कोई केस इंट्रोड्यूस नहीं किया जा सकता है। सो एनसीएलटी स्पेसिफिक केसेस लेगी, कौन से वाले, नेशनल कंपनी लॉ के रिलेटेड। ऐसे ही सैट हो गया तो वो सिक्योरिटीज के लेती है। ऐसे ही हमारा वाटर शेयरिंग ट्रिब्यूनल है एक, वो वाटर शेयरिंग की जो प्रॉब्लम होती है उससे रिलेटेड चीज़ें लेती हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं ट्रिब्यूनल्स के जो दिखाते हैं कि ट्रिब्यूनल्स हमेशा, अ, ऐसे केसेस लेती है जो कि किसी पर्टिकुलर चीज़ से रिलेटेड होते हैं। तो ये बोलते हैं national company law tribunal is a quasi judicial body. मैं ऑलरेडी आपको इसका मतलब बता चुकी हूँ। In India that adjudicates issues relating to Indian companies. जब भी कंपनीज से रिलेटेड, कौन सी कंपनीज, इंडियन कंपनी से रिलेटेड कोई भी इशू क्रिएट होगा, कोई भी इशू रिलेशन आएगा एग्जिस्टेंस में, तो उसे ठीक करने के लिए, उसे उसके ऊपर चर्चा करने के लिए, उसके बारे में डिसीजन लेने के लिए हम कहाँ जाएंगे, एनसीएलटी जाएंगे, which is a quasi judicial body. Decisions of the tribunal may be appealed to the National Company Law Appellate Tribunal.
ये बोलते हैं कि अगर आप एनसीएलटी से खुश नहीं होते हैं तो आप अपील लेके जा सकते हैं कहाँ पे, हमारे लिए अलग से इन्होंने एक ट्रिब्यूनल बनाया है और एनसीएलएटी, मतलब ये एपेलेट ट्रिब्यूनल इन्होंने अलग से बना दिया है जिसके पास सिर्फ और सिर्फ आप अपील्स लेके जा सकते हैं, वो भी किसकी, एनसीएलटी की। ये बोलते हैं अगर आप उसके बाद भी खुश नहीं हुए, उसके बाद भी अगर आपको दिक्कत है तो फिर आप क्या क्या करेंगे, तो आप फर्दर अपील लेके जाएंगे किसके पास, सुप्रीम कोर्ट के पास। सो एनसीएलटी अपील लेके गए एनसीएलएटी के पास और इससे भी खुश नहीं हुए तो कहाँ गए अपील लेके सुप्रीम कोर्ट के पास। और लास्ट लाइन यहाँ पे लिखी हुई है कि it replace company law board, तो इसने कंपनी लॉ बोर्ड को क्या कर दिया, रिप्लेस कर दिया है। एक बार हायरार्की समझ लेते हैं फिर से हम। Let's shift to this side. Okay, so पहले हुआ करता था हाई कोर्ट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। इन दोनों को रिप्लेस किया किसने, कंपनी लॉ बोर्ड ने, ठीक है। और उसको रिप्लेस किया किसने, एनसीएलटी को, ठीक है। फिर सीएलबी का ये बोलते हैं कि अगर आप सीएलबी के फैसले से खुश नहीं होते थे तो आप अपील लेके कहाँ जाते थे, आप जाते थे हाई कोर्ट के पास, ठीक है। अब आप एनसीएलटी के फैसले से खुश नहीं होते तो आप अपील लेके जाते हैं किसके पास, एनसीएलएटी, एपेलेट ट्रिब्यूनल, मतलब अपील से रिलेटेड ट्रिब्यूनल। और अगर फिर भी आप खुश नहीं होते तो फिर आप फर्दर अपील लेके जाते हो किसके पास, सुप्रीम कोर्ट के पास। सो, ये एक पूरा फ्लो चार्ट है जो आपको जिस्ट देगा पूरे इस वीडियो की जो हमने पढ़ा है कि पहले सेंट्रल गवर्नमेंट और हाई कोर्ट ये काम किया करते थे, फिर हमने एक नई बॉडी इंट्रोड्यूस की जिसको हमने नाम दिया सीएलबी, कंपनी लॉ बोर्ड का, और उसके बाद उसको रिप्लेस कर दिया हमने एनसीएलटी से, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल से, और इसकी वजह से एक और ट्रिब्यूनल एग्जिस्टेंस में आया, that is NCLAT, that is appellate tribunal. उसके सारे अपील्स कहाँ, इसके सारे अपील्स कहाँ जाते थे, हाई कोर्ट में जाते थे, और इसके सारे अपील्स जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में। सो ये था व्हाट हमारा national company law tribunal. And आज की डेट में कंपनी से रिलेटेड अगर कोई भी केस होता है तो वो कहाँ जाता है, वो जाता है एनसीएलटी के पास, ओके। और यहाँ पे कंपनी को रिप्रेजेंट करने का काम कंपनी सेक्रेटरी भी कर सकता है as an advocate. That's it for this video. In our upcoming video हम लोग शुरू करने जा रहे हैं एक नया chapter that is small business. So stay tuned for that क्योंकि वो बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर होने वाला है। थोड़ा कनेक्शन आप फील, आप फील करेंगे उस पर्टिकुलर चैप्टर में। That's it for this video. Thank you so much.